हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
A very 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 warm hearted welcome to all of you. This side is Abhinav Kumar Bohre और मैं आज आपके समक्ष लेकर प्रस्तुत हूँ बेसिकली world mapping की एक और क्लास। और इस क्लास में हम आज क्या डिस्कस करने वाले हैं, तो I think आप सभी ने जो है वो थंबनेल में देख लिया होगा। हम आज की इस क्लास में डिस्कस करेंगे बेसिकली प्रमुख संधियों के बारे में, अर्थात प्रमुख जल संधियों के बारे में, और साथ में हम डिस्कस करेंगे लोकल सीज के बारे में, अर्थात जो छोटे सागर हैं जिनसे रिलेटेड प्रश्न आते हैं। I know आप सभी की ये एक्सपेक्टेशन है कि हम जल्दी से जल्दी जो है वो एक एक कॉन्टिनेंट को कवर करना स्टार्ट करें। याद रखें कि अगर आप वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये ज़्यादा ठीक होगा कि आप डायरेक्टली जो है वो कहाँ पर शिफ्ट हो जाएं, आप डायरेक्टली शिफ्ट हो जाएं महाद्वीपों पर। पर यह याद रखिए कि अगर आप UPSC सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ माइन्यूट एनालिसिस की आवश्यकता होती है। एक एक जल संधि से रिलेटेड प्रश्न, एक एक डायमेंशन UPSC पूछा करता है। याद रखें कि अगर मैं आपको सामान्यतः, जैसे आज हम जो है लोकल सीज पढ़ेंगे, तो मैं डायरेक्टली अगर आपको आकर समझाऊं एशिया के बारे में तो आप थोड़े से कंफ्यूज होंगे। याद रखें अगर मैंने आपसे कहा कि एशिया के बारे में हमें देखना है तो सामान्यतः एशिया के अंदर कहाँ कहाँ डेजर्ट हैं, कहाँ कहाँ फॉरेस्ट हैं, कौन सी नदी कहाँ बहती है, इस प्रकार की जानकारी होती है। पर अगर मैं कहूँ कि दक्षिण चीन सागर कहाँ है, पूर्वी चीन सागर कहाँ है, पूर्वी सागर कहाँ है, जापान सागर कहाँ है, अखोटस सागर कहाँ है, बेरिंग सागर कहाँ है, बेरिंग में कौन सा द्वीप है, अखोटस सागर के सामने कौन सा पेनिनसुला है। इसी प्रकार से अगर मैं आपको नीचे आऊं तो दक्षिण चीन सागर के सामने कौन सा देश है, पूर्वी चीन सागर के सामने कौन सा देश है, नाइन डैश लाइन कहां से पास होती है, इलेवन डिग्री लाइन कहां से पास होती है, किस प्रकार से महाद्वीपों में द्वीप समूह अलग है किस सागर से, इस प्रकार के प्रश्न सेवरल UPSC ने पूछे हैं। एक बार एक गूगल सर्च कर कर देखें, इससे रिलेटेड डायमेंशन हमेशा आते हैं। बच्चे को सामान्यतः यह लगता है, स्टूडेंट्स को ऐसा लगता है कि यह प्रश्न बेसिकली करंट अफेयर से आया है, लेकिन याद रखें यह प्रश्न कन्वेंशनल सिलेबस का पार्ट है, ये वर्ल्ड ज्योग्राफी का पार्ट है। यहाँ पर डिटेलिंग की आवश्यकता है और पूरी डिटेलिंग के साथ आज की इस क्लास में हम इसे कवर करेंगे। ये मेरे लिए भी काफ़ी आसान होगा कि पीछे जो है एक मैप ड्रॉ करके उसमें पूरे एशिया को समझा दें, उसमें एक बार जो है यूरोप को समझा दें। ये काफ़ी ईजी टास्क है, इससे सिलेबस जल्दी कवर भी होता है। पर याद रखें कि सिलेबस कवर होगा, आपके प्रश्न सॉल्व नहीं होंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपसे प्रश्न सॉल्व करते बने तो थोड़ा पेशेंस रखें। मैं जिस ऑर्डर में करा रहा हूं ये उसकी इंपॉर्टेंस की हायरार्की है, ये उसके जो है वो वेटेज की हायरार्की है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ ध्यान देने योग्य इंफॉर्मेशन है, मैं पहले भी बच्चों बहुत बार आपको समझा चुका हूँ। याद रखें कि यूट्यूब पर सर्च करके टॉपिक्स पढ़ना थोड़ा लेथार्जिक होता है। आपके पास अपॉर्चुनिटी है, मैं फिर से कहूँगा, आप सोचें आप एक घंटे की क्लास को एंजॉय करते हैं, आप अगर इसे ही तीन घंटे डेली एंजॉय कर पाएँ, डेली उस कंटेंट को फील कर पाएँ तो कितना बढ़िया हो। याद रखें कि आपके पास जो है अभी ऑप्शन है बेसिकली।
एक सी सेट का, याद रखें जैसा आप सभी को पता होगा कि सी सेट जो है वो सामान्यतः जो प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन के स्टूडेंट्स होते हैं जब वो देने जाते हैं उनके लिए एक आयरन गेट बना हुआ है। सामान्यतः ये इससे जो है काफ़ी टफ माना जाता है। अब ये टफ नहीं रह जाएगा, आप अगर चाहें तो आप इस कोर्स को प्रिवेल कर सकते हैं। इसकी कॉस्ट जो है आपके सामने है, आप अपने फेवरेट फैकल्टीज का कोड पुट करें और इसे प्रिवेल करें। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, याद रखिए कि आपका जो पी टू आई बैच है अब एक नए फॉर्म में आया है। आपके पास अपॉर्चुनिटी है 10 अक्टूबर से पहले इसे प्रिवेल करने की। मैं आपको जेन्युइन एडवाइस दे रहा हूं, याद रखें कि अगर आप इसका पार्ट बनते हैं तो आपका ईयर कोई सा भी हो, यहां पर आपके पास जो है वो तीनों ऑप्शन होंगे, 1 ईयर, 2 ईयर, 3 ईयर, इन तीनों के ऑप्शन है। आप इस कोर्स को मिनिमम बैर मिनिमम कॉस्ट पे जो है वो अपने किसी भी फेवरेट फैकल्टी का कोड पुट करके जो है वो प्रिवेल कर सकते हैं। अब मेरी बात ध्यान से समझिए, मैं क्या कहना चाहता हूं। अभी जब इस बैच के लिए ओरिएंटेशन की क्लास स्टार्ट हुई थी उस समय जो है, अभी जो है बेसिकली क्लास स्टार्ट होनी है, इसके प्रीवियस वाला जो बैच था मैं उसकी जानकारी आपको दूं तो लिटरली जिस समय मैंने ओरिएंटेशन लिया, I use to feel that thing कि बच्चे के पास बहुत सारी चीजें हैं। सोचिए आप अगर ऑफलाइन में होते तो सामने एक बार लाइव आकर जो है टीचर ने जो समझाया, आपने जितना लिख लिया, आपने जितना समझ लिया, दैट्स इट. आपके पास ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे क्या सुविधा होगी तो समझिएगा, पहली चीज फैकल्टी आएगा, आपको जो है लाइव क्लास में पढ़ाएगा, आपको कोई डाउट होंगे तो आप हैंड रेज कर सकते हैं। आप ऑब्वियसली आपके पास ऑप्शन है कि आप चैट पे जो है वो क्वेश्चन पूछते रहें, इस फैकल्टी को सामने जो है वो दिखता रहेगा। इसके साथ आपके पास ऑप्शन है कि आप जो है वो हैंड रेज करके अपना ऑडियो अपने वीडियो में डाउट पूछ सकते हैं लाइव क्लास में। इसके अलावा आपको जो है एक मेंटर अलॉट होता है, याद रखें वो मेंटर जो है आपसे 24/7 कनेक्टेड होता है, आप उससे ऑडियो में, वीडियो में, वीडियो कॉल में डिस्कस कर सकते हैं अपने डाउट्स को। किसी प्रकार की कोई समस्या आ रही है, किसी प्रकार का कोई ऐसा डायमेंशन है जो आपके पेपर के अगेंस्ट बैरियर बना हुआ है, उसे आप क्लियर कर सकते हैं अपने मेंटर से। इमेजिन करें, मान लेते हैं कि मैं आपका मेंटर हूं और आपको किसी प्रकार की कोई समस्या आएगी तो याद रखिए कि आप मुझसे डायरेक्टली कॉन्टेक्ट कर पाएंगे। इसी के साथ आपकी डेली आंसर राइटिंग की मैं आपको लिटरल बताऊं तो डेली आपको पोर्टल पे जो है क्वेश्चन दिखाई देगा, उसका आंसर आपको लिखना होगा और जब आप आंसर लिखकर उसे भेजेंगे तो उसका मॉडल आंसर भी आएगा और साथ में आपका आंसर चेक होकर भी आएगा। प्री रिकॉर्डेड पहले से कुछ वीडियोज आपके पास डे वन से होंगे, how to write answer. इसी तरह से अगर आपका प्री क्वालिफाई होता तो याद रखिए इन सभी में कितना बढ़िया है ये चीज़ कि इन सभी में जो है आपके पास ऑप्शन होगा कि आप जो है वो प्रिवेल कर सकते हैं हमारा एमआरपी प्रोग्राम। और एमआरपी का सिंपल सा मीनिंग है, मेंस में जो बच्चे प्री में जो बच्चे क्लियर करके मेंस में जाएंगे उन बच्चे को जो है वो StudyIQ अपने खर्चे पर यहाँ बुलाकर आपकी तैयारी कराएगा। इसके लिए आपको कोई एक्स्ट्रा कॉस्ट पे करने की जरूरत नहीं है। इवन मैं उन बच्चों से मिल भी चुका हूँ जो बच्चे जो है अभी इस समय प्री क्वालिफाई करके मेंस के लिए जा रहे हैं।
तो मेरी आप सभी को ये एडवाइस है कि आप सभी जो है वो जल्दी से जल्दी इसका पार्ट बने। मजा आएगा जब हम और आप जो है मिलकर फिर इन बैचेस में आपकी पढ़ाई को टारगेटेड फॉर्म से चलाएंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास। ध्यान से देखिए, उम्मीद करता हूं कि आप सभी को मैं उस स्थान पर देखने वाला हूं। तो ध्यान से देखें, सबसे पहले आज जो है हम स्टार्ट करेंगे जलसंधियों के बारे में और महासागरों के अंदर जो सागर हैं, लोकल सीज हैं, इसके बारे में। तो हम इसे बेसिकली स्टार्ट करने वाले, पहले हम इस एक वर्ल्ड मैप ड्रॉ कर लें। और ये याद रखिएगा, मेरी ये एक्सपेक्टेशन है आप सभी से कि आप फ्री हैंड जो है वो मैप ड्रॉ करना सीख लें। कुछ इस प्रकार से आप पाएंगे कि ये है बेसिकली जो है उत्तरी अमेरिका, इस प्रकार से आप आएंगे तो ये आपको दिखाई देगा, ये है दक्षिणी अमेरिका। इसी प्रकार से याद रखें ये सेंट्रल अमेरिका है, Guatemala, Salvador, Nicaragua, Costa Rica, Panama, ये मैंने आपको पहले बता रखा है। और मैं ये उम्मीद कर रहा हूं बच्चे कि आपको ये सब कुछ याद है। और याद रखें कि आपको याद करना पड़ेगा। और कैसे याद करना है तो मैं सिंपल सा बताऊं तो don't try to make any kind of tricks. आपको कोई ट्रिक बनाकर याद करने का प्रयास नहीं करना है। आप सिविल सेवा परीक्षा UPSC की तैयारी कर रहे हैं, one of the finest exam of earth, आपको ये याद होना चाहिए। मैं आपको लिटरल बताऊं तो आप इसे चार से पांच बार केवल बोल लें, आपको बाय डिफॉल्ट याद हो जाएगा। I think आपको याद हो चुका होगा, ये कैलिफोर्निया है, गल्फ ऑफ मैक्सिको है, और मैं ये इतने बार बोलूंगा कि आपको अपने आप ही याद हो जाएगा। ये ब-, ये बेसिकली कनाडा वाला पार्ट है, याद रखें। इस प्रकार से आप चलते हुए आएंगे तो ये अलास्का वाला एरिया है, इससे नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको जो है वो द्वीप समूह दिखाई देंगे। इसी तरह से याद रखें, इसे थोड़ा सा हम जो है वो छोटा कर दें, अदरवाइज जो है वो डायग्राम कंप्लीट नहीं हो पाएगा स्पेस में। चलिए आ जाएं, ध्यान से देखें, याद रखें ये वाला जो पार्ट आपको दिखाई दे रहा है ये है बेसिकली ग्रीनलैंड का पोर्शन। और इसी प्रकार से याद रखें यहां पर आपको दिखाई देगा ये है बेसिकली आपका अफ्रीका। और इसी तरीके से आप चलते हुए आएंगे तो कुछ इस तरीके से आपको हॉर्न ऑफ अफ्रीका दिखाई देगा। और याद रखें कि यहां पर आपको जो है वो दिखाई देगा अरब का प्रायद्वीप, विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप। प्रायद्वीप का अर्थ सिंपल से डायमेंशन में मैंने बता रखा है, वो स्थलखंड जो तीन दिशाओं से किससे घिरा हो, महासागरों से। इसी प्रकार से याद रखें कि यहां पर आपको जो है ये इस्थमस दिखाई देगी। मैंने पहले भी बताया इस्थमस का मतलब है वो पतला स्थलखंड जो तीन दिशाओं से सागर से घिरा हो। ये बड़ा होता है, ये पतला होता है। क्लियर। अब इसी प्रकार से आप पाएंगे ये चाइना वाला पार्ट है। अब यहां ध्यान दें ये कोरिया वाला पार्ट है, ये कामचटका का प्रायद्वीप है, और इस तरीके से आप चलते हुए आएंगे तो ये एशिया का पार्ट है। याद रखें ये ग्रीस है, ये इटली है। इसी प्रकार से आप चलते हुए आएंगे तो ये यूरोप वाला पार्ट है, यहाँ पर पुर्तगाल दिखाई देगा, स्पेन दिखाई देगा, फ्रांस दिखाई देगा, जर्मनी दिखाई देगा, फ्रांस और जर्मनी के बीच में बेल्जियम और नीदरलैंड्स दिखाई देंगे। इसी तरीके से चलते हुए आएंगे तो ऊपर डेनमार्क दिखाई देगा और यहाँ आपको दिखाई देंगे नॉर्डिक नेशंस। याद रखिए इनका हेड कौन है, तो मेरे साथ रिपीट करते जाइएगा माइंड में, इसका हेड डेनमार्क है। डेनमार्क के ऊपर आपको जो है इस स्थान पर दिखाई देगा, यहां है तथा कथित ग्रेट ब्रिटेन। सच एस कुछ करा नहीं है अर्थ के लिए कि हम ग्रेट ब्रिटेन कहें, बट क्या करें, मजबूरी है।
फाइन, तो यहां ध्यान दें, ये है तथाकथित ग्रेट ब्रिटेन, यहां आपको दिखाई देगा आइसलैंड, और याद रखें आइसलैंड के ऊपर जो है आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगा ग्रीनलैंड। ग्रीनलैंड मैंने आपको पहले भी बताया ये पॉलिटिकली किसका पार्ट है, ये पॉलिटिकली जो है यूरोप का पार्ट है, लेकिन ज्योग्राफिकली ये नॉर्थ अमेरिका के हिस्से में आता है। इसके अलावा याद रखें कि इस स्थान पर जो है आपको दिखाई देगा द्वीप समूह, ये इंडोनेशियन द्वीप समूह है, और इस तरीके से आज आपको दिखाई देगा ऑस्ट्रेलिया। अब याद रखिए आज की इस क्लास में मैं इस वर्ल्ड मैप में बहुत सारी चीजें ऐड करूंगा, बहुत सारे ऐसे डायमेंशन हैं जो आपको शायद ना पता हो, आज हम उसे जो है वो कवर करने वाले हैं। तो बी रेडी, थोड़ा सा जो है वो पेशेंस रखें, थोड़ा सा धैर्य रखें, अन्यथा की स्थिति में होगा ये कि आपको जो है वो चीजें जल्दी समझ में नहीं आएंगी। यहां पर जो द्वीप समूह है मैं पहले भी बता चुका हूं, इसे मैं ड्रॉ करने वाला हूं जस्ट टेन सेकेंड्स। याद रखें ये आपको ऊपर जो है वो क्या दिखाई देगा, यहां आपको लक्षद्वीप दिखाई देगा, नीचे मालदीव्स दिखाई देगा, मालदीव्स के नीचे आएंगे तो आपको सेशेल्स द्वीप समूह दिखाई देंगे, इसके नीचे आपको जो है मॉरिशस दिखाई देगा। याद रखें यहाँ पर जो है ये वाला पार्ट छागोस वाला है, ये सेशेल्स वाला पार्ट है, ये सुकोत्रा है, ओन करता है इसे सोमालिया। इसी प्रकार से ये जो पार्ट है ये छागोस वाला है, ये यूके के अंदर आता है, और इस पे जो है वो डियाग्रासो एक एरिया है जहां पे यूएसए ने अपना नेवल कमांड बना रखा है चाइना को काउंटर करने के लिए। अब यहां ध्यान से देखिए, अब इस मैप में हम बहुत सारी डिटेलिंग करेंगे। यहां मैंने जैसे आपको बताया यहां कैरेबियन द्वीप समूह आते हैं। ये मैं बार बार रिपीट इसलिए करता हूं ताकि आपको ये याद हो, वर्ल्ड मैप आपके दिमाग में सेटल डाउन हो जाए। हर रोज एक छोटी सी डिटेलिंग और ऐड कर दूंगा। जैसे आज याद रखें आपको यहां पर जैसा याद है, यहां पे द गल्फ है, यहां पर रेड सी है, यहां पर भूमध्य सागर है। अब आपको एक चीज और याद रखनी है कि इस स्थान पर आपको एक झील दिखाई देगी हाफ मून शेप की, अर्धचंद्राकार आकार की। बस इसे एक डिटेलिंग से याद कर लें, अब मैं इसे रिपीट करता रहूंगा हर एक क्लास में। ये कौन सी झील है तो याद रखिए इसे कहा जाता है लेक बाइकल। और याद रखिए ये जो लेक बैकल है ये विश्व की सबसे गहरी झील है। हम कहते हैं ताजे पानी की सबसे बड़ी झील जो है वो नॉर्थ अमेरिका में है। यहां पर आपने देखा होगा प्रीवियस क्लास में बताया है, ये है five lakes, great lakes of USA कहा जाता है। इसमें कौन कौन सी आती है तो सुपीरियर, मिशिगन, ह्यूरॉन, ओंटेरियो और Erie. Superior, Michigan, Huron, Ontario, Erie, ये पांच लेक्स हैं जो ताजे पानी की हैं। विश्व की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील जो है वो सुपीरियर को माना जाता है। लेकिन याद रखिएगा जितना कलेक्टिव वाटर इन पांचों के अंदर है उससे ज्यादा पानी आपको लेक बाइकल के अंदर दिखाई देगा। रशिया में आती है, मंगोलिया के थोड़ा सा ऊपर आती है। यह भी याद रखिएगा कि जो लेक बाइकल है ये एक रिफ्ट है, ये एक दरार है बेसिकली एशियन प्लेट की, जहां पर ताजा पानी भरा हुआ है। लेकिन फिर इसे सबसे बड़ी क्यों नहीं कहा जाता, तो याद रखिए बड़ी नहीं है, गहरी है।
क्लियर? इसका आकार बेल्जियम के आकार से बड़ा है। तो इस कंपैरिजन को थोड़ा सा अपने दिमाग में सेटल रखेंगे। इसी प्रकार से याद रखें यहां पर आपको जो है वो ब्लैक सी दिखाई देगा, इसी प्रकार से यहां आपको जो है वो कैस्पियन सी दिखाई देगा। याद रखें कि ब्लैक सी और कैस्पियन सी के बाद आपको यहां पर अराल सी दिखेगा। ओके, अब याद रखिएगा ब्लैक सी से कौन कौन से नेशन बॉर्डर बनाते हैं, मैं प्रीवियस क्लास में बता चुका हूं। Bulgaria, Romania, Russia, Ukraine, Turkey Turkey और जॉर्जिया। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, Bulgaria, Romania, Russia, Ukraine, Turkey और जॉर्जिया। इसके अलावा याद रखें कि जो कैस्पियन सी है, कैस्पियन सी से कौन कौन से सागर, कौन कौन से देश बेसिकली बॉर्डर बनाते हैं, तो इसमें याद रखिए अजरबैजान आएगा, रशिया आएगा, ईरान आएगा, तुर्कमेनिस्तान आएगा और साथ में जो है वो ईरान आएगा। ईरान, अजरबैजान, ईरान, तुर्कमेनिस्तान और खासकर रशिया, ये पोर्शन जो है आपको दिखाई देता है इस प्लेस पे। तो ये नेशन जो है वो किससे बॉर्डर बनाएंगे? ये कैस्पियन सागर से बनाएंगे। अराल सागर दो देशों के बीच में। अब ये मैं आपसे पूछता हूं कि वो कौन से दो देश हैं। क्लियर? अभी मैं आगे बताऊंगा इसके अंदर जो है वो नदियां जल विसर्जित करती हैं। कौन सी दो नदियां हैं इसमें आप जो है वो देखेंगे तो यूक्रेटस और यूफ्रेटस के नाम से इसे जाना जाता है, टिग्रिस के नाम से इसे जाना जाता है। ये दो नदियां यहाँ जल विसर्जित करती हैं, इसे थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। अब हम चलते हैं बेसिकली लोकल सीज के ऊपर, और याद रखिए लोकल सीज आपके लिए काफी महत्वपूर्ण हो जाएंगे। अब यहां ध्यान से देखें, ये हमारा वर्ल्ड मैप बनकर रेडी है। अब इसमें मैं एक एक जगह पे जो है वो लोकल सीज ड्रॉ करने वाला हूं। यहां मेरी आपसे एक्सपेक्टेशन होगी कि आप इसे इसेंशियली नोट डाउन करें। हम स्टार्ट करते हैं बेसिकली एशिया वाले पार्ट से, और याद रखें यहां बहुत सारी मैपिंग आएगी, तो इसलिए आपको थोड़ा सा अपना जो है वो कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाना होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे विथ एशिया। याद रखें हमें इस तरफ वाले हिस्से की आवश्यकता होगी, इसलिए हम जो है वो थोड़ा सा एशिया को इस साइड से ड्रॉ करना स्टार्ट करेंगे। याद रखें कि ये जो हिस्सा आप देख पा रहे हैं ये है हमारा ग्रेट इंडिया वाला पार्ट। इसी प्रकार से आप पाएंगे कि ये वाला जो पोर्शन आपको दिख रहा है कुछ इस तरीके से आप पाएंगे कि ये पोर्शन जो है वो आपको दिखाई देगा। जस्ट अ सेकेंड, इसे हम फिर से ड्रॉ करेंगे। याद रखें कि इस प्रकार से आपको जो है इस स्थान पर दिखाई देगा, ये है इंडिया। इस तरीके से आप जाएंगे तो आपको जो है इस स्थान पर चलते हुए जाने पर ये दिखाई देगा। इस तरीके से ये वाला पोर्शन जो है आई थिंक अब आप हैबिचुअल हो चुके होंगे। ये वाला पोर्शन जो है आप पाएंगे कि ये है बेसिकली मलेशिया वाला पार्ट, ये आपको कंबोडिया वाला पोर्शन दिखाई देगा। इसी प्रकार से आपको जो है वो यहाँ पर चाइना दिखाई देगा, ये कोरिया का प्रायद्वीप दिखाई देगा, और इसी प्रकार से आप चलते हुए आएंगे तो आपको जो है वो इस स्थान पर कुरिल द्वीप समूह के लिए जो है कामचटका का प्रायद्वीप दिखाई देगा। अब इसे थोड़ा सा जो है हम श्रिंक करेंगे because हमें ऊपर वाला पोर्शन भी एशिया का चाहिए है। क्लियर? अब इसे जो है अपने दिमाग पर सेटल डाउन रखें कि कुछ इस तरीके से आपको जो है वो दिखाई देगा ये पूरा पोर्शन। अब यहां ध्यान दें, याद रखें कि इस तरीके से आप जब जाएंगे तो आपको एशिया की बॉर्डर्स दिखाई देंगी। ये साइबेरिया वाला पार्ट है। ओके, आए हम इसे थोड़ा सा जो है वो डायमेंशन फुल बनाते हैं और आगे चलते हैं।
क्लियर। ये आपको साइबेरिया की बॉर्डर्स दिखाई देंगी। इस प्रकार से आप पाएंगे कि यहाँ से आपको जो है वो दिखना स्टार्ट कर जाएगा क्या, यहाँ से दिखना स्टार्ट कर जाएगा यूरोप वाला पोर्शन। कुछ इस तरीके से आपको जो है इस स्थान पर प्लेस दिखाई देगा और ये जो है हमारे लिए अब इतना ऑब्जर्वेंट सफिशिएंट है। क्लियर। तो इसे थोड़ा सा आपको अपने दिमाग पर सेटल रखना है कि ये कुछ इस तरीके से बनेगा। याद रखें ये सुपर इंपॉर्टेंट होगा कि आपको ये वाला पोर्शन जो है वो बेहतर तरीके से याद हो जाए, बिकॉज ये एक्सपेक्टेशन हमेशा UPSC की होती है कि आपको जो है ये सारी चीजें पता हो, तो इसे अपने दिमाग में बेहतर तरीके से सेटल डाउन रखिए। अब यहां बहुत ध्यान से देखें, याद रखिए कि अब जहां जहां पर मैं आपको सीज बताते हुए जाऊंगा आपको वहां वहां याद रखना है। याद रखिए ये वाला जो पोर्शन आपको दिखाई दे रहा है इसके लिए हमेशा याद रखिएगा, इसे बेसिकली क्या कहा जाता है, इसे कहा जाता है बंगाल की खाड़ी। आई थिंक इससे आप परिचित होंगे। यह है बंगाल की खाड़ी। इसी प्रकार से याद रखिए कि इससे आप ऊपर जाएंगे तो अब यहां आपको आपका जो है वो फुल कंसंट्रेशन देना है। याद रखिए इस स्थान पर आपको दिखाई देगा द्वीप समूह, जैसा कि आप सभी अब परिचित हो चुके हैं। ये वाला पार्ट जो है आपको दिखाई देगा, ये इंडोनेशिया का पार्ट है, आई थिंक आपको अब याद है। क्लियर। अब यहां ध्यान दें, याद रखिए कि आपको इस स्थान पर यानी कि जो बंगाल की खाड़ी है उससे कुछ आगे जाने पर यहां एक लोकल सी दिखाई देगा। याद रखें इसे बेसिकली कहा जाता है अंडमान सागर, और ये याद रखिएगा कि अंडमान सागर आता किसमें है, बंगाल की खाड़ी में। तो इसे जो है मैं इस प्रकार से बाहर निकाल लूं, इसे बेसिकली कहा जाता है अंडमान सागर, अंडमान सागर। अब देखिए याद रखें कि जो अंडमान सागर है ये सब पार्ट है बंगाल की खाड़ी का, बंगाल की खाड़ी सब पार्ट है किसका, हिंद महासागर का। क्लियर। अब यहां याद रखें इसके ऊपर यहां पर जाएंगे तो एटलस में बेसिकली थोड़ा सा अंदर मार्किंग होती है। याद रखिए इस स्थान पर आपको जो है वो दिखाई देगा क्या, जावा सागर। क्लियर, इसे कहा जाता है जावा सागर। याद रखें कि जावा सागर बेसिकली सब पार्ट है। अब मैं ड्रॉ करने वाला हूं किसका, तो यहां ध्यान दें, याद रखिए कि इस स्थान पर आपको जो है वो बनता हुआ दिखाई देगा। याद रखिए इसे कहा जाता है south china sea, अर्थात ये क्या है, ये है दक्षिण चीन सागर। क्लियर, ये वाला पोर्शन है, इसे कहा जाता है दक्षिण चीन सागर। जस्ट अ फ्यू सेकेंड।
ये है साउथ चाइना सी। क्लियर? तो ये एक पार्ट हुआ बंगाल की खाड़ी, फिर अंडमान सागर, फिर साउथ चाइना सी। अब याद रखें साउथ चाइना सी से आप ऊपर जाएंगे तो अब आपको याद रखना है साउथ चाइना सी के बाद ईस्ट चाइना सी दिखाई देगा। इस प्रकार से हम इसे प्लॉट करते हैं, ध्यान से देखें। याद रखें ये वाला जो पोर्शन है यहां आपको जो है वो दिखाई देगा क्या, ईस्ट चाइना सी। याद रखें ये वाला पोर्शन है ईस्ट चाइना सी। अभी मैं सब कुछ ऐड करूंगा इसमें, डोंट वरी। क्लियर? तो याद रखें ये है ईस्ट चाइना सी। इसी प्रकार से याद रखिएगा इसके आप ऊपर जाएंगे तो इसके पश्चात आपको दिखना प्रारंभ करेगा इस स्थान पर, कुछ इस तरीके से यहाँ कोरियन पेनिनसुला है। और याद रखें कि इसके पास आपको जो है वो दिखाई देगा ईस्ट सी, या फिर इसे कई बार जो है वो जापान सागर भी कहते हैं। क्लियर? तो यहां पर आपको क्या दिखाई देगा, याद रखें यहां पर आपको दिखाई देगा ईस्ट चाइना सी के ऊपर बेसिकली ईस्ट सी या पूर्व सागर, या इसे जापान सागर कहा जाता है। क्लियर? तो ये ऑर्डर से आपको याद हुआ, यहां पर जो है वो सबसे पहले साउथ चाइना, फिर ईस्ट चाइना, फिर ईस्ट। अब याद रखिएगा कि ये जो पोर्शन मैंने ड्रॉ कर रखा है इसे थोड़ा सा हम जो है रिकरेक्ट करते हैं आए, थोड़ा सा इसमें जो है हम एडिशन करेंगे जिससे आगे हमारा जो मैप है वो थोड़ा सा जो है वो करेक्ट हो जाए। याद रखिए इस प्रकार से आप आगे जाएंगे तो यहां पर आपको जो है वो प्रायद्वीप दिखाई देगा। ये कौन सा प्रायद्वीप है, तो ये बेसिकली है कामचटका का प्रायद्वीप। क्लियर? अभी मैं इस पर भी आता हूं। याद रखिए आपको इस स्थान पर कुछ इस तरीके से एक सागर दिखाई देगा। कौन सा है ये सागर, तो याद रखिएगा इसे कहा जाता है Okhotsk sea. Clear? Sea of Okhotsk या सी ऑफ अखोटास। क्लियर? तो इस नाम को भी अपने दिमाग पर सेटल डाउन रखें, ये सारा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। क्लियर? तो आपने इसका ऑर्डर याद कर लिया, ये ऑर्डर जो है आपके लिए सुपर इंपॉर्टेंट है, इस प्रकार से आपको याद रहेगा। अब इसमें याद रखें यहां पर जो द्वीप समूह आते हैं इनका ऑर्डर याद रखिए कि अखोटस सागर के सामने यहां पर आपको जो द्वीप समूह दिखाई देगा इसका नाम याद रखें, मैं पहले भी बता चुका हूं, और जब ये क्लास आप देख रहे हैं उस समय आपको जो है इसका आंसर देने का प्रयास करना है। कौन से हैं ये द्वीप, तो आई थिंक आप सभी अब आंसर दे पा रहे हैं, इसका नाम है बेसिकली कुरिल द्वीप। अब याद रखिए ये जो कुरिल द्वीप समूह है ये बेसिकली विवादित क्षेत्र है। रशिया कहता है ये इसका है, जापान कहता है ये इसका है, इन दोनों के बीच में जो है आपको विवाद देखने को मिलेगा। अब यहां पर याद रखिएगा आपको नीचे आने पर एक और जो है वो देश दिखाई देगा। कौन सा है ये देश, तो आई थिंक आप सभी जो है वो बेहतर तरीके से समझ पा रहे होंगे। ये वाला जो यहां द्वीप आपको दिखाई देता है, याद रखें कि ये है बेसिकली जापान, और याद रखिए कि ये जापान जो है आपको कुछ इस तरीके का दिखाई देगा। मैं दावे के साथ कह सकता हूं इस शेप को आपको जो है वो याद करना पड़ेगा। याद रखिए जापान में कौन-कौन से द्वीप आते हैं, मैं डिटेल में जब एशिया के द्वीप समझाऊंगा तब हम इस पर डिस्कशन करेंगे कि ये कौन से द्वीप हैं। देखिए समझिए इस बात को कि, कि मैं आप सभी के अंदर एक अवेयरनेस लाना चाहता हूं। याद रखें कि UPSC वन डे एग्जाम नहीं है, इसमें आपको एक्स्ट्रा एफर्ट लगाने पड़ेंगे। अगर आपने केवल और केवल वो चीजें जो सामान्यतः नेट पर मिल जाती हैं, यूट्यूब पर आप देख पाते हैं, अगर उसे केवल पढ़ा तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि लाखों में उसमें जो है वो व्यूज होते हैं और आप पाएंगे कि सभी लोग उसे देख रहे हैं। लेकिन रीजन ये है सिलेक्शन ना होने का कि UPSC उस पर बेस्ड किसी और टाइप के प्रश्न करता है। याद रखिए कि यहां जियोपॉलिटिकल एस्पेक्ट आएगा। जापान के बारे में मैं आपको क्यों बताऊं, क्यों आपको जानना जरूरी है, इंडिया की ऑल वेदर फ्रेंडशिप है। मैं पहले भी बता चुका हूं कि इंडिया का प्रोमिनेंट एनिमी जो है वो पाकिस्तान कभी नहीं है, ये बेसिकली चाइना है। और याद रखिए चाइना को टैकल करने के लिए हमारे पास एक सबसे बड़ा वेपन जापान है। याद रखिए कि जापान के एक पीएम थे जिनका नाम था शिंजो आबे, जिनका असैसिनेशन हो गया जापान के अंदर। उनका स्टेटमेंट था कि India and Pakistan is a state of conflict from last 70 years. India और पाकिस्तान 70 साल से विवाद की स्थिति में, भारत और पाकिस्तान के रिस्पेक्ट में। और वहीं जापान और चाइना ये बेसिकली जो है वो बीते 700 सालों से कॉन्फ्लिक्ट की कंडीशन में है। याद रखिए कि पाकिस्तान जैसा रिलेशन हमारा और पाकिस्तान का है वैसे ही जापान और चाइना का है। If India in a state of war with China, definitely Japan will help. First dimension. Second dimension मैंने आपको बताया कि जो चाइना का डिफेंस इंफ्रास्ट्रक्चर है, याद रखें कि लैक ऑफ नेशनलिज्म अर्थात राष्ट्रवाद की कमी के कारण जो है चाइना कभी भी अपनी आर्मी को बहुत बड़ा नहीं कर सकता विद्रोह के कारण। अब इस कंडीशन को जो है वो मैनेज करने के लिए जापान जो चाइना है ये साइज कम रखता है, इक्विपमेंट्स हैवी करता है। अब इसमें ये याद रखिएगा कि ये जो कंडीशन होती है यहां पे चाइना जो है एक साथ दो वॉर डोर ओपन नहीं कर सकता। चाइना एक नेशन के साथ अगर लड़ता है युद्ध तो चाइना उस नेशन को डेफिनेटली जो है वो डिफीट कर सकता है, लेकिन एक साथ साइमल्टेनियसली दो अलग अलग वॉर फ्रंट पे चाइना कभी वॉर नहीं लड़ सकता। और आप इसका बेस्ट एग्जांपल देखेंगे डोकलाम डिस्प्यूट में। कभी आप अगर जो है हमारे पास समय रहा तो हम इस पर डिस्कशन करेंगे कि डोकलाम डिस्प्यूट के समय वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद से अब तक का सबसे बड़ा फेस ऑफ था, दो आर्मीज आमने सामने खड़ी थी पर कभी युद्ध नहीं हुआ। कारण क्या था? एक था dynamic super 24 carat gold speech of S Jaishankar in the UN. उस समय वो जो है वो हमारे I know उस समय वो हमारे जो है फॉरेन मिनिस्टर नहीं थे, वो जो है वो सेक्रेटेरिएट में थे। और याद रखें एक वो स्पीच थी और सेकंड था शिंजो आबे का स्टेटमेंट जहां पे उन्होंने कहा था we don't know which one is right in this dispute, the one thing perfectly knows is that one thing perfectly Japan knows is के वी आर विथ इंडिया, हम इंडिया के साथ हैं। याद रखें ये जो कंडीशंस होती हैं ये कंडीशंस जो है वो सुपर इंपॉर्टेंट होती है। और ये निकल कर आता है किससे? ये निकल कर आता है जो है ज्योग्राफी से। अब देखिए ज्योग्राफी कहती है कि जापान जो है वो कॉन्फ्लिक्ट में है किसके साथ? रशिया के साथ। अब रशिया के साथ हम मित्रता में हैं, हम एंटी है किसके? चाइना के। और चाइना मित्र है किसका? रशिया का। और चाइना की बिल्कुल नहीं बनती किससे? जापान के साथ। अब ये जब ट्रायंगल आप समझोगे ना, ये ट्रायंगल आपके जो है आईआर को सुपर डायनामिक बना देगा। याद रखें, कॉन्फ्लिक्ट को केवल सुनना नहीं होता, उसको सेटलमेंट के लिए, उसको समझने के लिए आप उसके आंसर को लिख पाए, उसके लिए ज्योग्राफी इज एसेंशियल। अब यहां याद रखें कि इसी तरीके से आपको याद रखना है कि जापान जो है ये बेसिकली तीन द्वीप समूहों से मिलकर बना है, आपको हमेशा याद रखना है। सबसे ऊपर याद रखें आपको दिखाई देगा जिसे कहा जाता है होन्शु। होन्शु बेसिकली सबसे बड़ा है जो मिडिल में होता है, इसके पश्चात नीचे है। चलिए एक काम करते हैं, आप मुझे बताएं कि जापान के अंदर कौन से तीन मेजर द्वीप हैं और इनका क्रम भी बताएं। होकाइडो कहां आता है, होन्शु कहां आता है और कहां पर किसका किस प्रकार से ऑर्डर है। मैं इसे डिटेल में कवर करूंगा आगे की क्लासेस में। ओके, चलिए, तो ये जापान हो गया। अब यहां ध्यान से देखें, जो ईस्ट चाइना सी है, ईस्ट चाइना सी और south china sea, इसके बीच में जो है आपको एक देश दिखाई देगा। कौन सा है वो? याद रखें ये देश बेसिकली कौन सा है, तो यहां आपको दिखाई देगा, इसे कहा जाता है फिलीपींस, माफ कीजिए, इसे कहा जाता है ताइवान। अब आपको याद रखना है, याद रखें ताइवान का ओरिजिनल नेम जो है People's Republic of China, no Republic of China है। पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना जो है वो मेन चाइना है, यानी कि ताइवान का भी ओरिजिनल नाम चाइना ही है। चाइना का एस्टेब्लिशमेंट हुआ था 1949 में under the leadership of Mao Zedong. Mao Zedong ने जो है एक सिविल वॉर लड़ी थी। सिविल वॉर में जो है दो पार्टीज आपस में लड़ रही थी, एक पार्टी को हराया गया, जो पार्टी हारी वो जाकर ताइवान में सेटल हुई। और चाइना हमेशा कहता है कि ताइवान उसका है, ताइवान हमेशा कहता है कि वो इंडिपेंडेंट नेशन है, और चाइना इसी के एग्रीमेंट को, इसी के एक्सेप्टेंस को बढ़ाने के लिए एग्रीमेंट साइन करता है जिसे कहते हैं one China policy. Note down करें इस चीज को कि वन चाइना पॉलिसी ये कहती है कि विश्व हमेशा सिर्फ एक ही चाइना को मानेगा, वो चाइना है ये वाला चाइना, कभी भी ताइवान को नहीं मानेगा। हमने इसे एक्सेप्ट करा है under the agreement of Panchsheel. हम पंचशील एग्रीमेंट से मानते हैं कि ताइवान बेसिकली चाइना का पार्ट है, लेकिन याद रखें dynamics use to change, interest use to change, dynamics use to change. जो भी संबंध बनते हैं, चाहे वो व्यक्तिगत संबंध हो, चाहे वो इंटरनेशनल रिलेशन में हो, याद रखें ये इंटरेस्ट पे बेस होते हैं। जैसे जैसे इंडिया का इंटरेस्ट बदलेगा वैसे वैसे इंडिया के रिलेशन बदलेंगे। यहां ध्यान देने योग्य बात है कि ताइवान को एज सेपरेट नेशन एक्सेप्ट करता है कौन? यूएसए टू काउंटर चाइना। दिखाई देगा ताइवान आपको in just front of these two seas, यहां पर आपको ईस्ट चाइना सी, यहां आपको south china sea दिखाई देगा। अब यहां ध्यान देने योग्य बात है, याद रखें कि जहां पर मैंने जावा सी बना रखा है, यहां आपको जो है इस स्थान पर दिखाई देगा, इसे कहते हैं फिलीपींस का द्वीप समूह। ये छोटे छोटे द्वीप समूहों से मिलकर बना है, छोटे छोटे द्वीपों से बेसिकली मिलकर बना है फिलीपींस। याद रखें फिलीपींस की जो कैपिटल है ये मनीला है, और ये भी याद रखिएगा कि जो फिलीपींस वाला पार्ट है आपको दिखाई देगा कि ये पोर्शन जो है ज्यादातर सामने आता है साउथ चाइना सी के। थोड़ा सा मैं नीचे बनाना चाहता था पर यहाँ जो है वो जावा सी नेमिंग है, मैं इसे हटाना नहीं चाहता, इसलिए आपको इसे याद रखना होगा। याद रखें ये है बेसिकली फिलीपींस।
अब याद रखें ये हाथ से बनाने का रीजन क्या है। ये हाथ से बनाने का रीजन ये है कि इस प्रकार से ड्रॉ करने पर आपको चीजें बेहतर तरीके से याद होती हैं। तो ये सारे सीज का ऑर्डर याद हो गया, इनके सामने के द्वीप याद हो गए। अब इसमें हम डिटेलिंग करना स्टार्ट करते हैं। अब याद रखें जो जावा, यहां पर जावा लिखा हुआ है जहां जापान है, फाइन। याद रखें कि जो जापान द्वीप समूह है, हमेशा याद रखिएगा कि जापान द्वीप समूह के सामने आपको जो ईस्ट चाइना सी दिखता है, इस ईस्ट चाइना सी के पास आपको एक लोकल सी और भी दिखाई देगा। यहां आपको एक लोकल सी दिखाई देगा। अब याद रखें इसके नीचे एक दिखाई देगा, आपको मेनली इसे याद रखना है, क्लियर। यानी कि ईस्ट चाइना सी में इस स्थान पर आपको एक लोकल सी और भी दिखेगा। याद रखिए इसे बेसिकली कहा जाता है, मैं यहां नाम मेंशन कर दूं अदरवाइज आप भूल जाएंगे। यहां याद रखिए इसके अंदर एक लोकल सी है, जस्ट अ फ्यू सेकेंड, इसे कहा जाता है येलो सी या पीला सागर, पीला सागर। अब याद रखें इसको पीला सागर क्यों कहा जाता है। पीले सागर के अंदर याद रखिएगा आपको यहां एक नदी दिखाई देगी जिस नदी को कहा जाता है येलो रिवर, पीली नदी। और ये पीली नदी को पीली क्यों कहा जाता है, तो याद रखिएगा कि ये एशिया की कुछ सबसे बड़ी नदियों में से एक है। इसे होंगहो के नाम से जाना जाता है। जापान में ये जो है चाइना में ये प्रवाहित होती है। ये निकलती है बेसिकली लोएस वाले एरिया से। और याद रखिए जो लोएस वाला एरिया है, लोएस का मतलब होता है ऐसा क्षेत्र जहां रेगिस्तान से आई हुई चिकनी डस्ट यानी कि जो धूल है वो जमा होती है, जिसे सामान्यतः आप लोग जो है वो मुल्तानी मिट्टी के नाम से जानते होंगे। अब आप सोचिए मुल्तानी मिट्टी में पानी डालते ही किस प्रकार से वो घुल जाती है। अब उसी से बना हुआ एक सैकड़ों किलोमीटर का मैदान हो और उस मैदान में कोई नदी प्रवाहित हो तो समझिए उस चीज को कि नदी बार बार अपना रास्ता बदलेगी, क्योंकि जो रेत है और जो वो है अपना चट्टाने हैं ये आसानी से पानी में घुल जाएंगे और जब घुल जाएंगी तो नदी बार बार विसर्पण करेगी, मिएंडरिंग करेगी। और याद रखें कि नदी जिस समय मिएंडरिंग करेंगी, नदी जिस समय विसर्पण करेगी, उस समय नदी के कारण जो है वो बाढ़ आएगी। इसलिए आप पाएंगे कि चाइना का शोक कहा जाता है येलो रिवर को। येलो रिवर का एक और नाम है होंगहो। और याद रखिए इस नदी के अंदर अवसाद की मात्रा ज्यादा होती है और इसीलिए जिस सागर में अपना जल विसर्जित करती है वो सागर बेसिकली है कौन सा, तो आप यहां देख पाएंगे इसे कहते हैं ईस्ट चाइना सी या पूर्वी चीन सागर। और पूर्वी चीन सागर के जिस हिस्से में अपना जल विसर्जित करती है, याद रखिएगा कि वो हिस्सा बेसिकली हो जाता है कैसा, पीला, इसलिए इसे पीला सागर कहते हैं। ये भी याद रखिएगा कि चाइना इसको जो है कंट्रोल करने के लिए एक समय पर विश्व के सबसे बड़े डैम बना चुका है, इसे थ्री गॉर्ज डैम के नाम से जाना जाता है। तीन स्टेप्स में ये कंट्रोल करता है बेसिकली येलो रिवर को। और जब UPSC से प्रश्न पूछती है तो कारण क्या होता है ये आपके सामने है। ये भी याद रखिएगा कि अभी जो है इसका रिकॉर्ड टूट चुका है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं प्लीज कि अभी के समय सबसे बड़ा डैम कौन सा है। याद रखें मैं एक एक स्टूडेंट के कमेंट जो है वो रीड करता हूं, वीडियो जैसे ही पब्लिश होता है उसके पश्चात मैं एक एक कमेंट रीड करता हूं। चलिए तो आ जाएं, इसे कहा जाता है बेसिकली पीला सागर। अब इसी तरह से याद रखें कि यहां वाला जो स्थान है, यानी कि ये जो नीचे वाला प्लेस है, यहां पर भी आपको एक सी दिखाई देगा। याद रखें इसे जो है थाईलैंड की खाड़ी के नाम से जाना जाता है, यानी कि प्रॉपरली जो south china sea है इसके अंदर आपको दिखाई देगा, ये है थाईलैंड की खाड़ी। तो हमेशा अपने दिमाग में इन चीजों को सेटल रखिएगा कि आपको इस प्रकार से जो है वो सागरों का क्रम दिखाई देगा। ओके, अब यहां पर आपको ध्यान रखना है इस स्थान पर, यहां याद रखिए, मैं यहां ड्रॉ कर दूं, अदरवाइज आप जो है वो इसे भूल जाएंगे। मैंने पहले बताया है ये हमारी जलसंधि है, कौन सी है, ये मलक्का स्ट्रेट है। और याद रखिए मलक्का स्ट्रेट जो है ये कनेक्ट करती है इन दो सागरों को, और ये भी याद रखिएगा इस स्थान को और इस स्थान को, और ये भी याद रखिएगा कि ये बेसिकली आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक ये डायमेंशन हुआ। अब सेकेंडली याद रखें कि ऊपर वाले एरिया में जब आप जाएंगे तो यहां पर मैं कुछ चीजें और आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूं, जस्ट अ सेकेंड। याद रखिए आपको इस स्थान पर जो है यहां से स्टार्ट होता हुआ एक जो है वो रिंग दिखेगा। याद रखिएगा इसे कहा जाता है पैसिफिक रिंग ऑफ फायर या पैसिफिक की अग्नि मेखला या प्रशांत अग्नि मेखला। कारण क्या है तो याद रखिए कि ये जो क्षेत्र है यहाँ आपको जो है वो ज्वालामुखी गतिविधियां देखने को मिलती हैं, और ये याद रखिएगा कि ये गतिविधियां काफी इंपॉर्टेंट हैं टू अंडरस्टैंड प्लेट टेक्टोनिक, यानी कि प्लेट टेक्टोनिक को अगर आप समझना चाहते हैं तो आपके लिए ये वाला पोर्शन जो है वो सुपर इंपॉर्टेंट हो जाता है। और याद रखिए ये स्टार्ट कहाँ से होता है, ये स्टार्ट होता है Pacific ring of fire, basically Kamchatka के पेनिनसुला से, प्रायद्वीप से। क्लियर। अब इससे ऊपर आते जाएं और एक एक करके जो है इन सागरों को हम देखना प्रारंभ करते हैं। याद रखिए कि इस स्थान पर आपको जो सागर दिखाई देगा इसे बेसिकली कहा जाता है, हम इसे प्लॉट कर लें। याद रखें इस सागर को बेसिकली कहा जाता है पूर्वी साइबेरियन सागर या ईस्ट साइबेरियन सी। याद रखिए ईस्ट साइबेरियन सी सबसे पहले आएगा। ईस्ट साइबेरियन सी के बाद यहां पर आपको देखना है, याद रखिए कि आपको सामान्यतः ये मार्किंग जो है अभी एशिया वाले पोर्शन में मिल रही होगी, कुछ समय पश्चात जो है ये यूरोप में हम प्रवेश कर जाएंगे। तो याद रखें कि इसके बाद जो सागर दिखाई देता है ये बेसिकली है कौन सा सागर, इसे कहा जाता है लैप्टिव सी। फाइन, मैं यहां नेमिंग कर दूंगा, अभी आप जो है ऑर्डर समझें। सबसे पहले ईस्ट साइबेरियन सी, फिर लैप्टिव सी, लैप्टिव के बाद याद रखिएगा इस स्थान पर आपको जो है एक और सी दिखाई देगा, इसका नाम क्या है, इसे कहा जाता है बेसिकली कारा सी। फाइन, तो यहां पे साइबेरियन सी, ये जो है लैप्टिव, ये कारा। अब यहां ध्यान दें, यहां से आप जो है वो यूरोप की तरफ प्रवेश करना प्रारंभ कर रहे हैं। क्लियर। तो यहां पर ध्यान देने योग्य है ये पूरा क्षेत्र जो है आपको दिखाई देगा लैप्टिव सी के नाम से और कारा सी के नाम से। फाइन, तो इसे थोड़ा सा अपने दिमाग पर सेटल रखिए। ओके, अब इससे आगे जाएंगे तो याद रखें ईस्ट साइबेरियन सी, फिर लैप्टिव सी, फिर कारा सी, फिर यहां देखें तो इसे कहा जाता है बेरेंट सी। थोड़ा सा आपको जो है परिश्रम करना पड़ेगा इसे याद रखने के लिए। तो यहां आपको बेरेंट सी दिखाई देगा। अब याद रखिए बेरेंट सी के पश्चात आप और आगे आएंगे तो यहां आपको जो सी दिखाई देगा, याद रखिए इसे बेसिकली कहा जाता है, ये वाले सी को बेसिकली कहा जाता है नॉर्वेजियन सी।
ओके, तो ये याद रखें कि कौन सा सी कहां आता है और किस ऑर्डर में आता है। ओके, मैं अभी यहां पर नेमिंग करता हूं, ईस्ट साइबेरियन सी, लैप्टिव, कारा, बेरेंट और फिर नॉर्वेजियन सी। क्लियर। अब नॉर्वेजियन सी के बाद यहां नीचे आ जाएं, याद रखें कि यहां पर आपको जो है वो एक और सी दिखाई देगा, ये थोड़ा सा ऊपर है बेसिकली, और यहां से आपको यूरोप दिखाई देता है। चलिए मैं इसे जो है वो ड्रॉ कर देता हूं, जस्ट अ सेकेंड। याद रखें यहां पर आपको जो है इस तरीके से यूरोप दिखना प्रारंभ हो जाएगा, कुछ इस तरीके से आपको जो है वो यहाँ यूरोप दिखाई देगा। ओके, तो ये याद रखिए कि इस स्थान पर जब आप आएंगे तो आपको कुछ इस तरीके से, कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देंगे। ये जो है यहाँ, ये नॉर्वेजियन है, नॉर्वेजियन के नीचे यहाँ पर नॉर्थ सी दिखाई देगा। क्लियर। अब नॉर्थ सी से अंदर जाएंगे तो याद रखिए इस स्थान पर आपको जो है वो एक सागर दिखाई देगा। याद रखिए इसे बाल्टिक सागर कहा जाता है। मैं यहां अभी नेमिंग करने वाला हूं, डोंट वरी। ये नॉर्थ सी, ये बाल्टिक सागर। याद रखिए यहां पर एक सागर है, इसे भी कुछ नाम से जाना जाता है, इसे गल्फ ऑफ बोथनिया के नाम से जाना जाता है। अभी मैं डिटेल में इसका इस वाले पोर्शन की मैपिंग आपके सामने लेकर आऊंगा आज की ही क्लास में, तो थोड़ा धैर्य रखें। चलिए हम इसकी नेमिंग करते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो ये बनके बेसिकली रेडी हैं, ये हैं एशिया के लोकल सीज। याद रखिएगा ये जो लोकल सी हैं, ये जो आ, सागरी क्षेत्र हैं, ये आपके लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि UPSC इन सारे जियोपॉलिटिकल एरिया से। अब आप कहेंगे कि ऊपर वाले सी कौन से जियोपॉलिटिकल एरिया में आते हैं, तो देखिएगा ये बैरेंट सी के पास यहाँ नीचे आएंगे तो कुछ इस तरीके से, जस्ट अ सेकेंड, अगर मैं इसे ड्रॉ करूं तो आपको इस प्रकार से दिखाई देगा। यहां पर याद रखिए एक मार्किंग, मैं जब एशिया का पॉलिटिकल कराऊंगा तब आप आएगा। यहां पर आपको जो है इसे मैं लिख भी देता हूं, आपके काम ही आएगा आगे। याद रखिए इसे बेसिकली कहा जाता है सफेद सागर, व्हाइट सी। क्लियर। और ये याद रखिए कि जो व्हाइट सी है ना, इस व्हाइट सी से ये बेसिकली आपको एक्चुअल एटलस में थोड़ा नीचे दिखेगा, यहाँ स्पेस नहीं था इसलिए मैंने ऊपर बनाया। ये जो सफेद सागर है, ये सफेद सागर से एंट्री लेता है। यहाँ इसके थोड़ा सा नीचे आपको जो है सेंट पीटर्सबर्ग दिखाई देगा, इसे लेनिनग्राद के नाम से जाना जाता है, जिसे कहते हैं पोर्ट ऑफ सेवन सीज, यानी कि रशिया के लिए सातों समुद्र में जाने के लिए यहां पर आपको सफेद सी दिखाई देगा। इस व्हाइट सी से कैनाल से होते हुए वो यहां तक पहुंच सकता है और यहां से होते हुए जो है वो आगे तक जा सकता है। इसी प्रकार से याद रखिएगा कि यहां से होते हुए ऊपर जाएगा तो ऊपर जाने पर ये यहां ऊपर एक प्लेस है जिसे कहा जाता है मुरमुस्कांस्क या फिर Murmansk, fine, M U R M A R S K, fine. ये जो एरिया है इस एरिया को कहते हैं, ये एकमात्र ऐसा आर्कटिक वाला एरिया है, यानी कि आर्कटिक का जो ध्रुवीय क्षेत्र है वो एकमात्र ऐसा प्लेस है जहां आपको देखने को मिलेगा कि गर्म जलधारा, अभी हम जलधाराओं पर आएंगे तो आप पाएंगे जो गर्म जलधारा है उस गर्म जलधारा के कारण एकमात्र आर्कटिक का पोर्ट जो सभी समय ओपन रहता है रशिया के लिए, जहां से रशिया अपने न्यूक्लियर चार्ज सबमरीन को अटलांटिक ओशन में एंटर कराता है। याद रखिएगा ये वो पोर्ट है। ये पोर्ट क्यों खुला रहता है? तो याद रखिए गल्फ स्ट्रीम की एक धारा आती है जो इस तरफ आने पर बिखरती है, जिसे नॉर्वेजियन ड्रिफ्ट कहा जाता है। याद रखें कि जो बड़ी जलधारा होती है, सागरी, सागर के अंदर नदियां बहती हैं खारे पानी की, जिसे जलधारा कहा जाता है। अब ये जो जलधारा होती है जब ये बड़ी होती हैं तो इसे स्ट्रीम कहते हैं, जब ये बिखरती हैं तो इसे ड्रिफ्ट कहते हैं, जैसे गल्फ स्ट्रीम, नॉर्वेजियन ड्रिफ्ट। तो ये जब बिखरेंगी तो इसे ड्रिफ्ट कहा जाएगा। और याद रखिए ये जो ड्रिफ्ट है ये एक आती है यहां पर जो इस एरिया की बर्फ को पिघला देती है, साल भर आती है। इस कारण जो है यहां से टाइगर के माफिक जो है एंटर करता है रशिया आगे के पार्ट में। तो इसीलिए आपको ये सारे एरियाज पता होने चाहिए। इसी प्रकार से जो कारा का एरिया है यहाँ पर एक नदी जो है अपना जल विसर्जित करती है। इसी प्रकार से लैप्टिव में जो है वो लीना नदी जो है अपना जल विसर्जित करती है। इसी तरह से ईस्ट साइबेरिया सी के पास से जो है पिघलना प्रारंभ हो रहा है बेसिकली साइबेरिया। तो याद रखिए यहीं से तेल निकलता है। यहाँ पर O N G C Videsh limited, oil and natural gas Videsh limited, जो भारत की सबसे बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी है, यहाँ से तेल निकालती है। इसी प्रकार से आप पाएंगे कि ये पूरा क्षेत्र जो है आपके लिए सुपर इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसे जो है अपने दिमाग पर सेटल रखिएगा। I think ये रीडेबल है। अगर आप इस जो है वो क्लास की पीडीएफ चाहते हैं तो आप मेरे Telegram channel Abhinav Bohre geography से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। मेरी उन सभी स्टूडेंट से जो ज्वाइन हो चुके हैं, अगर कोई कमेंट सेक्शन में इसके पीडीएफ के बारे में पूछता है तो प्लीज़ उसे जो है वो गाइड करें। आप जो है मेरे टेलीग्राम का लिंक दे दें जिससे सभी तक ये जो है जानकारी पहुंचे। और ये याद रखें कि उद्देश्य हमारा है कि थोड़ा इंपैक्ट आना चाहिए। याद रखें कि इंपैक्ट से आशय क्या है, अगर हम कोई कार्य कर रहे हैं तो वो कार्य जो है वो दिखना चाहिए, फील होना चाहिए कि हाँ हिंदी मीडियम के रिजल्ट में कुछ इंपैक्ट आया। मैं ये नहीं कहता कि आप आकर जो है बिल्कुल खुले तौर पर जो है यूट्यूब पर चिल्ला चिल्ला कर कहें कि आपका सिलेक्शन हमारे कारण हुआ। बस मैं इतना चाहता हूं कि अगर कुछ कार्य हो रहा है तो ये सब तक पहुंचे, सब तक पहुंचेगा तो बाय डिफॉल्ट देर से ही सही पर इंप्रूवमेंट आएगा, और ये इंप्रूवमेंट आएगा तो ये हमें पता चल जाएगा कि हमने जो कार्य करा उससे जो है इंप्रूवमेंट आया। अब इसे कोई माने या ना माने, बट फीलिंग लाइक गुड कि हमने जो कार्य करा वो सफलता दिला रहा है हिंदी मीडियम के बच्चों को। अब याद रखें इसी प्रकार से आप पाएंगे कि हम देखते हैं इस साइड नॉर्थ अमेरिका वाले पोर्शन में। अब जो अफ्रीका वाला पार्ट है यहां पर ज्यादा लोकल सीज नहीं है, आपको नॉर्थ अमेरिका में दिखेंगे, आपको ऑस्ट्रेलिया में दिखेंगे। क्लियर? चलिए तो स्टार्ट करते हैं। याद रखें कुछ इस प्रकार से जो है आपको यहां पर नॉर्थ अमेरिका दिखाई देता है। कुछ इस तरीके से अगर हम इसे ड्रॉ करें तो I think अब आपको जो है वो याद होना प्रारंभ हो चुका होगा। जस्ट अ फ्यू सेकेंड्स, हमें थोड़ा स्थान कम पड़ेगा अन्यथा की स्थिति में।
यहाँ आपको जो है वो साउथ अमेरिका दिखेगा। इसी प्रकार से आपको जो है इस स्थान पर ये याद रखें, यहाँ पर हमें ड्रॉ करना है, तो अगर आप पैरेलली ड्रॉ कर रहे हो, जो कि करना नहीं चाहिए, तो आपको जो है वो थोड़ा सा स्पेस देना होगा। कोशिश करें, मेरा आप सभी से एक अनुरोध है कि मेरी एडवाइस थोड़ा सा माने। जैसे मैं कह रहा हूं ना, आप बैचेस पे आओ, बहुत बड़ा कोई कॉस्ट नहीं है। मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं कि अगर आप सोच लोगे ना तो आप कर लोगे इस चीज को। आप बैचेस में आइए, आपको लिटरली आपको अपनी जर्नी में बेटरमेंट फील होगा। मुझे ऐसा नहीं है कि कोई बहुत बड़ा फायदा है आपको बुलाकर, मुझे कोई फायदा नहीं होगा। बस याद रखें कि क्लासेस में यहां भी ले रहा हूं, क्लासेस में वहां भी लूंगा, बस अंतर इतना है कि वो जो डिजर्विंग कैंडिडेट है ना, वो रुका हुआ है अभी। आप अगर आते हैं तो सोच कर देखिए कि क्या लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग आएगा आपको, कितना नॉलेज मिलेगा। और मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आपको जो है वो आने के पश्चात, मान लेते हैं कि आप एडमिशन ले लेते हैं, फिर हम और आप कभी जो है वो मुखातिब होंगे जब बैचेस में, तो आप खुद ये बात कहेंगे कि you feel better to join in this part. आपको जो है वो मजा आने लगेगा पढ़ने में, क्योंकि फिर टीचर जो है यहां केवल पढ़ाता है, वहां वो प्रेशर देता है कि बच्चे को समझ में आए ही, यानी कि वो जो परफॉर्मेंस का लेवल होता है ना, बहुत हाई होता है। तो कोशिश करें कि आप जल्दी से जल्दी जो है वो आ जाएं, जिससे कोई भी क्लास आपकी मिस ना हो। ओके, चलिए, तो इसे थोड़ा सा जो है हम शिफ्ट करे देते हैं और इसे कंटिन्यू करते हैं। अब यहां ध्यान से देखिए, याद रखें यहां आपको ग्रीनलैंड दिखाई देगा। ओ हो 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 हो, जस्ट सेकंड, यहां आपको जो है वो ग्रीनलैंड दिखाई देगा इस प्रकार से। अब यहां आपको ग्रीनलैंड के लिए याद रखना है, ग्रीनलैंड जो है ये सबसे बड़ा आइलैंड है, सबसे बड़ा द्वीप है। इसका साइज जो है ये काफी बड़ा है एज कंपेयर टू प्रायद्वीपीय भारत। ओके, तो प्रायद्वीपीय भारत से भी थोड़ा सा साइज में ये बड़ा दिखाई देता है। क्लियर। अब यहां ध्यान से देखिए, यहां कौन-कौन से लोकल सीज को आपको ध्यान रखना है। तो सबसे पहले तो ये समझ लें कि यहां आपने मार्क कर रखा है, जस्ट अ फ्यू सेकंड। अब यहां याद रखें कि ये जो ग्रीनलैंड वाला पार्ट है, यहां आपको कुछ इस तरीके से इस स्थान पर एक सागर दिखाई देगा, जो हम अभी जो है वो इसे मार्क कर चुके हैं। यहां नॉर्वेजियन सी है। क्लियर। अब यहां ध्यान दें, इस स्थान पर जस्ट अ फ्यू सेकंड, यहां पर आपको एक द्वीप और दिखाई देगा। इसे मैंने जैसा आपको बताया कि ये डेनमार्क है, और डेनमार्क के, माफ कीजिएगा, ये आइसलैंड है, और आइसलैंड के बाद यहां पर आपको जो है वो तथाकथित तौर पर जो ग्रेट ब्रिटेन कहा जाता है, ये आपको दिखाई देगा। क्लियर। अब उसके नीचे याद रखें कि आपको जो है वो यूरोप वाला पोर्शन है, मतलब आप इमेजिन कर लें कि इसके बाद जो है वो नीचे यूरोप है। क्लियर। तो आए इसे हम थोड़ा सा जो है मार्किंग कर दें। ये है बेसिकली ब्रिटेन, या हम कहें ग्रेट ब्रिटेन। मैं लिटरल बताऊं तो सच एस कभी कहने का मन नहीं होता, वो लोग जिन्होंने जो है इंडिया को ब्रूटली असैसिनेट करा उन्हें, बट फिर भी is a part of syllabus, तो वी कैन से तथाकथित ब्रिटेन। फाइन। चलिए, तो यह आपको ब्रिटेन दिखाई देगा। इसी प्रकार से याद रखें यहां पर आइसलैंड है, और ये जो मैंने आपको ग्रीनलैंड वाला पोर्शन बताया ये तो है ही।
ओके, अब देखिएगा, याद रखें कि इसके ऊपर यहां आपको नॉर्वेजियन सी दिख रहा है, तो यहां तक का हमने देख रखा है, इसे थोड़ा सा जो है वो बना लें। और ये याद रखिए कि हो सकता है आपको जो है इस जर्नी में ये लगे कि ये पोर्शन थोड़े से जो है वो लंबे हो रहे हैं, पर ये याद रखिए या तो हम स्टार्ट नहीं करेंगे, और अगर स्टार्ट करेंगे तो फिर चीजों को फुल डेप्थ तक जाकर पढ़ेंगे। ये UPSC में आता है। याद रखें कि सामान्यतः जो महाद्वीप कराने हैं इसे कराने में बहुत ज्यादा समय नहीं लगेगा, पर क्वेश्चन जब यहां से बनेंगे तो हमें इसे पहले प्रायोरिटाइज करना होगा। क्लियर? तो याद रखें ये जो है इसे बेसिकली कहा जाता है, ये है नॉर्वेजियन सी या नॉर्वेजियन सागर। ये याद रखें कि ये थोड़ा सा दूर होगा, हम यहां से कनेक्टिविटी लाएंगे। ओके, मतलब ऑर्डर यही है, थोड़ा सा डिस्टेंस पे है बस, चूंकि हमारे पास बोर्ड इतना है, थोड़ा सा दूर होगा, बट ऑर्डर यही है, इसके बीच में कुछ नहीं है। ओके, अब ये याद रखें कि इस स्थान पर आपको जो है वो क्या दिखाई देता है, यहां पर आपको दिखाई देता है Atlantic sea, Atlantic ocean. Okay, तो ये आपको दिखाई देगा, ये अटलांटिक ओशन है। अब यहां याद रखिएगा कि जो आइसलैंड है और जो ग्रीनलैंड है, इन दोनों को अलग करने का कार्य क्या करता है, तो यहां आपको याद रखना है कि यहां आपको अलग करता हुआ दिखाई देगा एक चैनल, या मैं कहूं एक स्ट्रेट, या मैं कहूं एक जलसंधि, इसे डेनमार्क की जलसंधि के नाम से जाना जाता है। क्लियर? इसे कहा जाता है डेनमार्क जलसंधि। क्लियर? एक ये पार्ट हो गया। इसी तरीके से याद रखिए कि ये जो पोर्शन है, यहां अब आपको तीन चीजें मार्क करनी है। थोड़ा सा मैं इस एरिया को जो है वो रिकरेक्ट करना चाहता हूं, जिससे मैं यहां कुछ चीजों को जो है वो इसको मैं थोड़ा सा जो है वो रिकरेक्ट करना चाह रहा हूं, ध्यान से देखिएगा। ओके, याद रखें कि ऊपर वाले पोर्शन में इस स्थान पर आपको एक जो है वो सागर दिखाई देगा। याद रखें इसे बेसिकली क्या कहा जाता है, ये है बफिन की खाड़ी। क्लियर? मतलब ये जो ऊपर वाला पोर्शन है ये बफिन की खाड़ी है। इसी प्रकार से याद रखिएगा कि यहां आपको नीचे वाले पार्ट में, याद रखिए यहां नीचे तरफ, ओके, इस पोर्शन में यहां पर आपको दिखाई देता है, इसे कहा जाता है लैब्राडोर का सागर। बेसिकली यहां से जो है वो टर्न लेते हुए अंदर जाता है। ये जो बीच वाला पार्ट है मैंने इसमें जो है वो ये बनाया ही इसलिए है जिससे आप समझ जाएं कि इजीली ऐसे ड्रॉ होता है और यहां से जो है वो चीजें चेंज होती हैं। अब यहां ध्यान दें, यहां बीच में आपको जो है ओपन माउथ दिखेगा इस, इस तरीके से। ओके, याद रखिए ये ओपनिंग है और इस ओपनिंग में जस्ट अ सेकेंड, अब ये जो ओपनिंग आपको दिखाई दे रही है, याद रखिएगा इस ओपनिंग को बेसिकली कहा जाता है, ये बफिन है, इसे कहा जाता है हडसन। याद रखें ये हडसन की खाड़ी है। हडसन की खाड़ी के सामने जो है आपको ऊपर, ये मैंने बताया ये बफिन की खाड़ी है, यहां पर आपको दिखाई देगा ये लैब्राडोर का सागर है। यहां मैं नाम मेंशन कर दूं, इसे कहा जाता है लैब्राडोर सागर। क्लियर? अब याद रखें ये जो लैब्राडोर का सागर है, यहां पर हडसन की खाड़ी है और ऊपर जो है ये एरिया है। अब ये जो चैनल है, यानी कि यहां पर एक स्ट्रेट दिखाई देगा, जस्ट अ सेकंड मैं इसे जो है वो मार्क कर दूं, अदरवाइज आपको थोड़ा कंफ्यूजन होगा। याद रखिए यहां पर जो चैनल है, इस चैनल को बेसिकली क्या कहा जाता है, तो याद रखें इसे कहा जाता है बेसिकली हडसन की जलसंधि। क्लियर? अब इसमें याद रखिए कि इस एरिया से इस एरिया में जाने के लिए, यानी कि ये जो बफिन वाला एरिया है इससे नीचे आने के लिए यहां पर आपको एक जल संधि दिखाई देगी। याद रखिए इसे कहा जाता है डेविस। तो याद रखिए कि जो डेविस की जल संधि है ये ऊपर बफिन की खाड़ी तथा लैब्राडोर सी इसे कनेक्ट करने वाली जल संधि है। इसी प्रकार से याद रखिए ऊपर यहां पर आपको जो है एक और सी दिखाई देगा, ये आपका जो है वो कुछ अंतिम लोकल सीज में से एक है। याद रखिए इस तरीके से चलने पर आपको जो है वो दिखाई देगा, यहां पर एक सागरीय क्षेत्र है। याद रखिए इसे बेसिकली कहा जाता है ब्यूफोर्ट सी या ब्यूफोर्ट सागर, इसे कहा जाता है ब्यूफोर्ट सागर। क्लियर? अब याद रखिए ये जो ब्यूफोर्ट सागर है या ब्यूफोर्ट का उपसागर है, ये ऊपर आर्कटिक का जो है सब पोर्शन है। अब यहाँ जो ऊपर वाला एरिया है, याद रखिए पूरा तरीके से जो है वो कठोर एरिया में आता है, पूरी तरह से ठोस एरिया में आता है, यहाँ पर जल जल्दी जो है आपको दिखाई नहीं देता। और याद रखें यहां पर आपको जो है कुछ द्वीप समूह दिखाई देते हैं कुछ इस तरीके से। जस्ट अ सेकेंड, याद रखें यहां पर जो द्वीप समूह है ये आपको कैनेडियन पार्ट में दिखाई देंगे और ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। याद रखिए इसे कहा जाता है क्वीन एलिजाबेथ द्वीप समूह, और यहां पर एक द्वीप है जिसे कहा जाता है विक्टोरिया द्वीप। ये कनाडा की सामरिक दृष्टि से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट प्लेस है। इसी प्रकार से याद रखें यहां अभी हमें आवश्यकता नहीं है इसलिए हम जो है ज्यादा डिटेल पर नहीं जाएंगे, पर याद रखिए ये यूएस और कनाडा की बॉर्डर बनाने वाली 49 डिग्री की लाइन है, फाइन, 49 डिग्री चैनल है। इसी तरीके से यहां आपको जो है रियो ग्रैंड नदी दिखाई देगी जो यूएस और मेक्सिको की बॉर्डर बनाती है। हमारे लिए काम का जो एरिया है ये मैंने आपको कल भी बताया था, इस स्थान पर आपको दिखाई देगा कैलिफोर्निया। याद रखें कि एक इस स्थान पर एक लोकल सी दिखेगा, आपको ऑर्डर से याद रखना है। याद रखिए इस स्थान पर जो लोकल सी दिखाई दे रहा है इसे कहा जाता है गल्फ ऑफ अलास्का। क्लियर, यह है गल्फ ऑफ अलास्का और फिर यह है गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया। नाम आपको बेहतर तरीके से याद होने चाहिए। अलास्का की खाड़ी, इसे कहा जाता है कैलिफोर्निया की खाड़ी। अब यहां याद रखिए आगे जाएंगे तो आपको इस स्थान पर जो जलराशि दिखाई देगी, इसे जैसा मैंने आपको पहले भी सेवरल टाइम क्लियर करा है, याद रखिए इसे कहा जाता है बेसिकली मैक्सिको की खाड़ी। अब याद रखिए मैक्सिको की खाड़ी के सामने यहां जो आपको द्वीप समूह दिखाई देते हैं कुछ इस तरीके से, और मैं पहले भी इनके बारे में आपको डिटेल से बता चुका हूं। याद रखिए इस स्थान पर जो द्वीप समूह है इसे कहा जाता है कैरेबियन द्वीप समूह, और यहां पर जो जलराशि है याद रखिए इसे कहा जाता है बेसिकली कैरेबियन सागर। और याद रखिए कि इस स्थान पर यानी कि लैब्राडोर सागर से कैरेबियन सागर तक अलग अलग इंपॉर्टेंट सिटीज हैं, चाहे मॉन्ट्रियल हो, चाहे मैसाचुसेट हो, चाहे पोर्टलैंड हो, चाहे न्यूयॉर्क हो, चाहे वॉशिंगटन डीसी हो। अब यहां वॉशिंगटन डीसी का नाम आ गया है तो आपको फिर से एटलस में जो है वो खंगालने की आवश्यकता है। याद रखिए कि ऑक्सफोर्ड के स्टूडेंट एटलस में पेज नंबर 61 के आसपास जो है आपको ये मार्किंग दिखाई देगी। यहां पर वॉशिंगटन डीसी है which is capital of USA, but do make sure एक और वॉशिंगटन है जो वॉशिंगटन जो है आपको इस स्थान पर दिखाई देगा। याद रखें कि यहां एक पोर्टलैंड है, यहां पर भी एक पोर्टलैंड है, यहां पर एक वॉशिंगटन है, यहां पर भी एक वॉशिंगटन है। कल की क्लास में मैंने बताया था ये जो ऊपर वाला पार्ट है ये कहलाता है ब्रिटिश कोलंबिया, ये वाला पोर्शन कहलाता है बेसिकली न्यू ब्रिटेन। याद रखें न्यू ब्रिटेन जो है वो ब्रिटेन में नहीं आता, यूएसए में आता है। ब्रिटिश कोलंबिया ना ब्रिटेन में आता है ना कोलंबिया में आता है, ये आता कनाडा में है। क्लियर। इसी प्रकार से याद रखें न्यू ब्रिटेन में जो है वो पांच जो है स्टेट आते हैं यूएसए के आउट ऑफ फिफ्टी। कौन कौन से हैं तो मैंने आपको जैसे बताया हैम्पशायर हो, चाहे रोड द्वीप हो या आपके आसपास के स्टेट्स हो, ये सारा कुछ आता है मैसाचुसेट वाला एरिया, ये सारा कुछ आता है न्यू ब्रिटेन में। इसी तरह से याद रखिए कि अब हम कैरेबियन द्वीप समूह के बारे में देखने वाले हैं। यहां आपका पूरा कंसंट्रेशन रिक्वायर्ड होगा। आए इसे थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं, अदरवाइज आपका जो है वो पोर्शन अधूरा रहेगा। याद रखिए इस तरीके से आप चलना प्रारंभ करेंगे तो आपको जो है इस स्थान पर यह दिखाई देगा, यह है कैलिफोर्निया वाला हिस्सा, क्लियर। और इस तरीके से आपको जो है नीचे ये पोर्शन दिखाई देगा, clear. Just a few second, इसे थोड़ा सा जो है हम रिकरेक्ट करते हैं। ओके, ये वाला पोर्शन आपको दिखाई देगा। अब यहां याद रखिए कि इसके नीचे जो आपको द्वीप समूह दिख रहे हैं, अब यहां बहुत ध्यान से देखिए, याद रखेंगे आप कि आपको यहां एक एक चीज आपके माइंड पर सेटल डाउन रखनी है। याद रखें कि मैं यहां मार्किंग में लिख देता हूं, मैं कैसे आपको समझाऊं और कैसे ये कॉन्फिडेंस दिलाऊं बच्चों को कि आपको केवल और केवल इस पर फोकस नहीं करना कि पॉपुलर टॉपिक क्या है, पूछा क्या जाता है, इस डिटेलिंग के साथ पूछा जाएगा। और प्लीज इसे जरूर पढ़ें, इसे जरूर याद रखें। अगर मैं कोई मेहनत कर रहा हूं तो आपके लिए ही कर रहा हूं, और ये याद रखिएगा कि इसका मुख्य उद्देश्य क्या है, इसका मेन एम क्या है। याद रखें कि इसका मेन एम आपका सिलेक्शन है, आपके ही जो है वो एडवाइजेस पे ये सीरीज स्टार्ट हुई है। प्लीज इसके नोट्स जरूर बनाएं, आपको ये जरूर रिजल्ट देगी। I know ये आपके लिए थोड़ा सा टफ होगा, चीजें बहुत ज्यादा डिटेल और बहुत माइन्यूट जाती हैं, पर प्रश्न यहां से आते हैं। अब यहां याद रखिए कि इस स्थान पर यह आपको गल्फ ऑफ मैक्सिको दिख गया। अब देखिए यहां एक द्वीप दिखाई देगा, ठीक है, बहुत ध्यान से देखिएगा, ये एक द्वीप है।
जस्ट अ सेकेंड, थोड़ा सा दूर बनाते हैं। याद रखें ये एक द्वीप है इस प्रकार से, क्लियर। इसके अलावा यहां एक द्वीप दिखाई देगा, फिर आपको यहां एक द्वीप दिखाई देगा, फिर आपको इस स्थान पर एक द्वीप दिखाई देगा, और याद रखें फिर ये जो है यहां एक और द्वीप दिखाई देगा। ये एक द्वीपों का क्रम है। और याद रखें इसके पश्चात जो है आपको ये जो क्रम दिखाई दे रहा है ये, ये जो है थोड़ा नीचे की तरफ आएगा। किस प्रकार से, तो अब यहां ध्यान से देखें, यहां आपको कुछ छोटे द्वीप दिखाई देंगे। क्लियर। तो देखिए आपको दो तरफ द्वीप दिखाई दिए, एक बड़े द्वीप दिखाई दिए, एक छोटे द्वीप दिखाई दिए। और अब यहां याद रखिए कि इस स्थान पर कुछ इस तरीके से ये बनता हुआ नीचे क्षेत्र जाएगा। याद रखिए इसे बेसिकली कहा जाता है साउथ अमेरिका वाला पार्ट। फाइन, मतलब यहां से जो है आपको साउथ अमेरिका की बॉर्डर दिखाई देंगी, ये नॉर्थ अमेरिका की बॉर्डर। फाइन, तो ये नीचे साउथ अमेरिका स्टार्ट है, ये आपका जो है नॉर्थ अमेरिका वाला, ये मेक्सिको वाला पार्ट। फाइन, अब देखिए याद रखें कि ये जो पोर्शन आपको अभी कैद यहां दिखाई दे रहा है कुछ इस तरीके से, मैं इसे एक बार जो है वो मार्जिनलाइज कर लूं, उसके बाद फिर हम आगे डिस्कस करते हैं। याद रखें ये जो एरिया आपको दिखाई दे रहा है इसे बेसिकली क्या कहा जाता है, इसे बेसिकली कहा जाता है कैरेबियन सागर। क्लियर। अब यहां पर थोड़ा सा और जो है आपको मैं कष्ट देना चाहता हूं, I know आपके लिए थोड़ा सा टफ हो रहा है, प्लीज इसको समझें कि ये ही एग्जाम में आएगा। क्लियर। आसानी से जो है वो बड़े कॉन्टिनेंट्स को करना ये इजी होता है, ये सब करते हैं और इसीलिए सब क्वालिफाई नहीं होते। आपको क्वालिफाई होना है तो चीजों को टफ मैनर में पढ़ना होगा। अब ध्यान से देखें, याद रखिएगा इस स्थान पर ये आपको दिखाई देगा, इसे बेसिकली कौन सा सागर कहा जाता है, इसे कहा जाता है सारगोस सागर। क्लियर, ये है सारगोस, जस्ट अ सेकेंड, सारगोस सागर। क्लियर। और याद रखिए ये जो सारगोस सागर है इसे एंडलेस या कोस्टलेस या तटविहीन सागर कहा जाता है, या बिना तट का सागर कहा जाता है, बिना तट का सागर। अब इसे बिना तट का सागर क्यों कहा जाता है, क्या इसकी वास्तविकता में कोई तटरेखा नहीं है? ऐसा बिल्कुल नहीं है। क्लियर। अब यहां याद रखें कि ये जो सारगोस सागर है इसका नाम यहां पाई जाने वाली एक वनस्पति के नाम पर पड़ा है जिसे कहा जाता है सारगोस वनस्पति। क्लियर। अब आने वाले पांच मिनट मेरी बात बिल्कुल ध्यान से समझिएगा, रिवॉल्यूशनरी कंटेंट है, दिमाग आपका खुल जाएगा। याद रखें कि आप सभी ने सुना होगा एक थ्योरी के बारे में, एक कहानी के बारे में जिसे कहा जाता है बेसिकली क्या, जिसे कहा जाता है बरमूडा ट्रायंगल थ्योरी। याद रखें बरमूडा ट्रायंगल थ्योरी में यह कहा गया कि इसी क्षेत्र में, यहां पर एक ट्रायंगल है, इस क्षेत्र में कोई भी शिप जाता है वो डूब जाता है, कोई भी विमान जाता है वो डूब जाता है, या फिर कोई व्यक्ति जाता है गायब हो जाता है, यहां एलियन रहते हैं। ये थ्योरी बेसिकली फैलाई गई थी यूएसए के द्वारा। मैंने एक वीडियो बनाया है जिसमें मैंने बरमूडा ट्रायंगल की थ्योरी को पूरा पूरा जो है डिस्क्लोज करा, ज्योग्राफिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, जो आपके लिए माइंड में जो है वो कंसेप्ट को कंसोलिडेट करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। वैल्यू एडिशन की जो मेरी दूसरी सीरीज है वहां जाकर आप इसे देख सकते हैं।
याद रखें कि इसमें बेसिकली मैंने जो है वो ये एक्सप्लेन करा था कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर का क्या इंपैक्ट है ज्योग्राफी में, और उसका ही एक पार्ट है। याद रखें कि यहां पर एक नेशन आता है, याद रखिए इसे कहा जाता है क्यूबा। मैं यहां पर शेडिंग करता जाता हूं और एक्सप्लेनेशन दे रहा हूं, ध्यान से समझिए। याद रखें कि ये वाला पोर्शन कहलाता है क्यूबा। याद रखिए कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पर और उसके पश्चात जो कोल्ड वॉर स्टार्ट हुई उस समय पर जो क्यूबा था ये अलाइन नेशन था यूएसएसआर का, अर्थात रशिया का। रशिया ने यहां पर इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स को सेटल करा था और ये इंटरनेटल इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल जो है यहां फ्लोरिडा वाले पोर्शन में, यहां पर आता है बेसिकली फ्लोरिडा। और याद रखिए फ्लोरिडा वाले पोर्शन को जो है अपने मिसाइल रेंज पर कर लिया था यू यूएसए के एरिया को यूएसएसआर ने। अब इससे बचने के लिए यूएसएसआर से काउंटर करने के लिए यूएसए ने यहां पर एक थ्योरी बनाई कि यहां पर जो भी शिप आएगा वो डूब जाएगा, जो भी जहाज आएगा वो खराब हो जाएगा। कारण क्या था? कारण यह था कि यहां पर सबसे पहले समझिए एक ठंडी जलधारा, एक गर्म जलधारा आती है नीचे से जिसे कहा जाता है गल्फ स्ट्रीम, और गल्फ स्ट्रीम यहां आकर जो है वो गोल गोल घूमना प्रारंभ करती है और इस स्थान पर गोल गोल घूमना प्रारंभ करती है। याद रखें यहां पर जब ये गोल गोल घूमती है तो जब भी कोई शिप इस स्थान पर एंटर करेगा अपने आप उस शिप को ऐसा लगना स्टार्ट होगा कि वो चला सीधा रहा है लेकिन शिप गोल घूम रहा है। अब इसी प्रकार से याद रखिए सारगोस सागर की एक विशेषता है कि यहां पर आपको जो है सागर के अंदर कुछ इस तरीके से बड़ी बड़ी घासें दिखाई देती हैं। सारगोस लंबी सागरीय घास है और याद रखिए ये सागरी घास क्या करती है, जो सम, वो जो शिप होते हैं उसके जो प्रोपेलर्स होते हैं उसमें फंस जाती है ये घास और बसने के पश्चात जो है उसका प्रोपेलर को जकड़ लेती है। जकड़ने से बचने के लिए जब जो पायलट है, जो कैप्टन है, वो शिप की स्पीड बढ़ाने का प्रयास करता है, उसका जो प्रोपेलर है वो और ज्यादा फंसता जाता है और शिप जो है वो डूब जाता है। ऐसा लगता है कैप्टन को कि कोई पीछे से शिप को पकड़कर खींच रहा हो अंदर की तरफ। तो ये सारगोस घास के कारण जहाज जो है वो डूब जाते हैं। इसी प्रकार से यहां पर जो ओशनिक गायर है, कभी हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे तो याद रखिए इसे कहा जाता है ओशनिक गायर। गायर का मतलब है जहां पर सागर की जलधारा जो है एक स्थान पर आकर गोल गोल घूमना प्रारंभ कर दे। और याद रखिए कि ओशनिक गायर वाले एरिया में जब शिप जाता है तो ये नंबर ऑफ टाइम्स रोटेट करता है, भूत आया भूत आया फील होता है। पर याद रखिए कि बिल्कुल सिंपल सी बात है, जहाज नीचे क्यों चला जाता है? क्योंकि सारगोस वनस्पति में जो है वो प्रवेश करता है। इसी प्रकार से वो टर्न क्यों लेता है? क्योंकि ओशनिक गायर में आ चुका है। अब आप कहेंगे कि प्लेन क्यों गिर जाते हैं, तो याद रखिए ये एरिया है हरिकेन का, यहां आते हैं टॉर्नेडो। और याद रखिए ये जो टॉर्नेडो कह लीजिए, हरिकेन कह लीजिए, ये साइक्लोन कह लीजिए, चक्रवात कह लीजिए, ये चक्रवात बेसिकली आते हैं, ये बताने की जिम्मेदारी यूएसए की है। जब यूएसए के ज्योग्राफर्स ने ही कसम खाई है कि यहाँ के बारे में भूतिया घटनाएं फेमस करानी है तो क्यों ही बताएंगे वो कि एक साइक्लोन आया था। और याद रखिए जो ट्रॉपिकल साइक्लोन्स होते हैं, जो उष्णकटिबंधीय चक्रवात होते हैं, इसमें थाउजेंड ऑफ क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड अर्थात कपासी वर्षा में की जो है पावर होती है। और एक कपासी वर्षा में एक टाइम पे इंडोनेशिया के आगे हिंद महासागर में उपस्थित था। मलेशियन एयरलाइन का एक प्लेन जो है उसके अंदर प्रवेश करा। याद रखें कि वो प्लेन जो है वो इवेपोरेट हो गया था।
वाष्प में उड़ गया था। एक निम्बस क्लाउड के अंदर जो है वो 1200 से 1500 गुना ताकत होती है न्यूक्लियर बॉम्ब से। इतने सारे क्लाउड जब एक्यूमुलेटेड होते हैं, एक स्थान पर इकट्ठा होते हैं, तो याद रखिए कि ये सुपर डेंजरस होते हैं। कोई भी प्लेन अगर यहाँ आता है और उसे अगर ये नहीं पता कि यहाँ पर जो है वो निम्बस क्लाउड्स हैं, यानी कि कपासी वर्षा मेघ है और यहाँ पर चक्रवात आया है, उस प्लेन के एवेपोरेट हो जाने की संभावना होती है, भाप में उड़ जाएगा, दिखाई भी नहीं देगा। फाइन, तो याद रखें कि ये एक जो है वो इंपॉर्टेंट इवेंट है। अब यहां पर ध्यान देने योग्य है, जस्ट अ सेकंड, कि ये सारगोस सागर को बिना तट का सागर क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये सागर जो है ये एक बड़े सागर का हिस्सा है, इस हिस्से में ये घास मिलती है, इसीलिए इसका नाम है। क्लियर? तो सारगोस सागर एक एरिया की वनस्पति के नाम पर इसका नाम पड़ा है। एक बार UPSC ने बहुत पहले इससे प्रश्न भी पूछा था। तो ये सारगोस सागर है। अब सारगोस सागर के लिए याद रखें, इसके नीचे आपको यहां पर कैरेबियन सागर दिखाई देगा। जस्ट अ सेकंड, मैं यहां इसकी नेमिंग कर दूं, अदरवाइज आपको जो है समस्या होगी। ये कैरेबियन सागर है और ये याद रखिए इसे कहा जाता है मैक्सिको की खाड़ी। फाइन। अब यहां ध्यान दें, याद रखिए कि ये जो स्थान आपको दिखाई दे रहा है इसे कहा जाता है इस आर्क को। क्लियर? यहां पर एक नेशन ये है जिसे कहा जाता है क्यूबा। याद रखिए इसे कहा जाता है बहामास। मैं यहां शेडिंग कर दूं और आपको नाम बता दूं, ये है बहामास। और याद रखिए नीचे आपको इस स्थान पर दिखाई देगा Jamaica. Fine, Cuba, Bahamas, Jamaica. Clear? अब इसके आगे जाएंगे तो यहां आपको दिखाई देगा हेती। फाइन, येती नहीं हेती। फाइन। अब इससे आगे जाएंगे तो कुछ अदर द्वीप समूह है, आपको नाम जानने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन यहां से ये जो द्वीप दिखाई देते हैं इसे कहा जाता है लेसर एंटिलीज। क्लियर? इसे कहा जाता है ग्रेटर एंटिलीज, इसे कहा जाता है लेसर एंटिलीज। क्लियर? मैं यहां पर जो है इसकी नेमिंग करता हूं, ध्यान से देखिए। याद रखें कि इसे, इस पूरे एरिया को कलेक्टिवली बेसिकली कहा जाता है, कलेक्टिवली कहा जाता है ग्रेटर एंटिलीज। और इसमें कौन-कौन से देश आते हैं, जैसा मैंने आपको बताया, यहां आता है क्यूबा, यहां आता है बहामास और फिर आता है जमाइका। ये नीचे जो है ये हेती वाला पार्ट। अब याद रखिए जो क्यूबा है ये एक समय पर यूएसएसआर का लाइन था, यहीं पर जो है वो यूएसएसआर ने अपनी जो है वो इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स लगाई थी। ये वाला जो पोर्शन है इसे कहा जाता है फ्लोरिडा का एरिया, फ्लोरिडा के एरिया को जो है वो कैप्चर करने के लिए या फिर इसे टारगेट में लेने के लिए। सेकेंडली याद रखिए क्यूबा को कहा जाता है एंटिलीज का मोती, यानी कि पर्ल ऑफ एंटिलीज। ये एंटिलीज के सबसे बड़े देशों में से एक है। क्यूबा फेमस है अपने क्यूबियन सिगार के लिए जिसे हिटलर पिया करता था। इसके अलावा क्यूबा जो है वो एक और चीज़ के लिए फेमस है जिसे कहा जाता है गन्ने का उत्पादन या फिर शक्कर के उत्पादन के लिए, इसलिए कहा जाता है इसे जो है बाउल ऑफ शुगर या फिर शक्कर का कटोरा। फाइन। इसके अलावा ये धान के उत्पादन के लिए भी कई बार जाना जाता है। इसके साथ याद रखिए कि जो जो आपका ये क्यूबा वाला पार्ट है, क्यूबा से ऊपर वाला पार्ट है बहामास, याद रखिए बहामास जो है अपनी हवाई क्लोथिंग के लिए फेमस है। आपने हवाई क्लोथिंग जो देख रखी होगी, अगर नहीं देखी तो एक बार आप जो है देखें। इस हवाई क्लोथिंग में स्लीपर्स आती हैं। याद रखिए कि अगर आप इंडिया में रहते हैं तो मैं आपको बताऊं तो जब आप किसी नदी में नहाने जाते हैं तो क्या कभी आप स्लीपर्स पहनकर जाते हैं? आप कभी किसी व्यक्ति को रूरल एरिया में, कंट्री साइड में, विलेज प्लेसेस में जाकर देखें या फिर अपनी सिटी की एक नदी के पास जाकर देखें, आपको वहां व्यक्ति जो है वो चप्पलें उतार कर जाता हुआ दिखाई देगा। This is called culture. The geography, the culture is derived by geography. आपका जो भी संस्कृति है वो आपके भूगोल से बिलोंग करती है। आप पाएंगे कि व्यक्ति रोड में चप्पल पहनेगा, नदी के पास जाएगा तो चप्पल उतार कर अंदर जाएगा। अब जब ध्यान से देखें आपको हवाई क्लोथिंग में क्या दिखाई देगा, रबर की चप्पल पहनकर व्यक्ति जो है वो स्नानम ध्यानम करोति करने जा रहा है। वो जब बीचेस में जाएगा तो स्लीपर पहन के जाएगा। कारण क्या है, आप जब नदी के पास जाते हैं तो नदी के पास आपको अवसाद जो सेडिमेंट्स दिखाई देते हैं, ये सेडिमेंट्स बेसिकली क्या है, ये sediments basically very fine particles हैं और ये आपको नहीं गड़ने वाले। लेकिन जब आप यहां पहुंचेंगे बहामास वाले एरिया में, याद रखिए इसके आसपास जो है आपको कोरल दिखाई देता है। मैं पहले भी आपको बता चुका हूं कि कोरल जो है वो एक्सोस्केलेटन एनिमल है। इन एनिमल्स में आपको इनका जो कंकाल है ये बाहर दिखाई देता है और याद रखिए इन्हीं के कंकालों से जमने के कारण जो है प्रवाल भित्तियों का निर्माण होता है, कोरल रीफ्स का निर्माण होता है। और याद रखिए ये जो कोरल रीफ्स हैं, ये जो प्रवाल भित्तियां हैं, यहां पर इनके जो अस्थि पंजर हैं ये पड़े होते हैं। इस कारण जो रेत है वो सफेद कलर की हो जाती है, नीले कलर का आसमान होगा, सफेद कलर का जो है वो बीच होगा, नीले कलर का सागर होगा, आपको दिखाई देगा। बहुत ही सुंदर दृश्य यहां पर आपको दिखाई देगा। रिक्रिएशनल एक्टिविटीज बोले तो टूरिज्म, लेकिन पैरेलली यहां पर आपको एक कल्चर दिखाई देगा कि व्यक्ति जो है जब सागरी क्षेत्र में जाएगा तो चप्पलें पहन के जाएगा, स्लीपर पहन के जाएगा, क्योंकि वहां अस्थि पंजर हैं जहां आपको कांटेदार हड्डियां दिखाई देंगी। पैर रखने पर आपको चुभ सकती हैं, इसलिए आपको हवाई क्लोथिंग का कल्चर मिलेगा जहां पर क्लोथ जो है काफी लूज होंगे। लूज क्यों होंगे? क्योंकि यहां पर गर्मी पड़ेगी, सागरीय क्षेत्र है, ट्रॉपिकल एरिया में आता है। साथ ही ये क्लोथिंग काफी पतली होगी, कारण क्या है, बारिश होगी, तटीय क्षेत्र है। तीसरा चीज याद रखें, आपको स्लीपर्स दिखाई देंगे, कारण क्या है, तटीय क्षेत्र है, तटीय क्षेत्र में बोन्स दिखाई देंगे। Geography is the responsible for the cultural things. अब ये एक याद रखिए, बहामास जो है अपनी हवाई क्लोथिंग के लिए काफी फेमस है। इसके अलावा ये याद रखिए जो जमाइका है ये टोबैको के उत्पादन के लिए काफी प्रसिद्ध है, तंबाकू के उत्पादन के लिए। कुछ सबसे अच्छी क्वालिटी की टोबैको यहां से बिलोंग करती है। अब यहां याद रखिए कि यहां पर आपको जो है क्यूबा वाले एरिया में एक म्यूजियम भी दिखाई दिखा जिसे कहा जाता है सिगार म्यूजियम, जहां पर विश्व से सारी जगहों से लाई हुई जो वहां की इंडिजिनस सिगार्स हैं उसे रखा जाता है। याद रखें कि इंडिया की भी अपनी एक इंडिजिनस सिगार है जिसे बीड़ी के नाम से जाना जाता है। This is called as individual household cigars, जो है भारत में माइक्रो इंडस्ट्री में आता है और यहाँ पर जो भारत के साइड से जाता है इसे बीड़ी के नाम से जाना जाता है। क्लियर? तो एक ये प्लेस दिखाई देगा ग्रेटर एंटिलीज। अब इसी प्रकार से याद रखें यहाँ पर आपको जो है वो लेसर एंटिलीज दिखाई देगा।
क्लियर? तो ग्रेटर एंटलीज और फिर लेसर एंटलीज, ये वाला एरिया है, ये कैरेबियन सागर है। अब इसमें जो जल संधियाँ हैं इसे थोड़ा सा आपको अपने माइंड पर सेटल करना होगा, सुपर इंपॉर्टेंट है। यहाँ ध्यान से देखें, याद रखें कि जो मैक्सिको की खाड़ी है और जो कैरेबियन सागर है इसके बीच में कौन सी जल संधि है, तो आपको हमेशा याद रखना है इस स्थान पर, यहाँ पर जो जल संधि है इसे कहा जाता है यूकेंटिया की जल संधि। क्लियर? तो मैं यहां नाम मेंशन कर दूँ, अदरवाइज आपको बाद में कंफ्यूजन होगा। यहां पर कुछ इस तरीके से आप इसे देख पाएँगे। क्लियर? ये यूकांटिया की जल संधि है। इसी प्रकार से याद रखें कि यहां से अर्थात जो मैक्सिको की खाड़ी है, कैरेबियन सागर है, ये एक जल संधि हुई और एक जल संधि जो है आपको इस स्थान पर भी दिखाई देगी, इसे बेसिकली कहा जाता है फ्लोरिडा की जल संधि। और याद रखिए जो फ्लोरिडा की जल संधि है ये कनेक्ट करती है कैरेबियन सागर को विद द सारगोस सागर। क्लियर? तो मैं यहां इसका नाम मेंशन कर दूँ, इसे कहा जाता है फ्लोरिडा की जल संधि। जस्ट अ सेकेंड। और यहां पर आपको जो है जो पठार दिखाई देगा, याद रखिए इसे कहा जाता है फ्लोरिडा का पठार या फिर फ्लोरिडा का प्रायद्वीप। तो याद रखें कुछ इस तरीके से आपको जो है इस पूरे मार्किंग को अपने दिमाग पर सेटल डाउन रखना है। ये आपके लिए सुपर इंपॉर्टेंट है, अलग से कॉपी पर इसे ड्रॉ अवश्य कर लें। ओके, तो अब ये हमारा जो है अफ्रीका वाला पोर्शन बस बचा है, हम अफ्रीका वाले पोर्शन को भी अभी कवर करेंगे। देखिए हमने जो है, अगर मैं आपको एक बार रिकॉल कराऊं तो याद रखें सबसे पहले हमने एशिया के लोकल सीज को देखा, इसके पश्चात हमने जो है वो ये नॉर्थ अमेरिका के लोकल सीज को देखा, इसके पश्चात जो है हमने नॉर्थ अमेरिका के सदर्न पार्ट को यानी कि दक्षिणी भाग को भी डिटेल में देखा। अब हमारा उद्देश्य है हम क्यों ना थोड़ा सा जो है वो ऊपर जाएँ, काला सागर को और कैस्पियन सागर को, इस एरिया को थोड़ा सा देख लें, साथ में ये कनेक्ट कैसे होते हैं इसे देख लें। अब इसके साथ आपकी जो संधियाँ हैं ये भी थोड़ी बहुत जो है वो आपकी कवर हो जाएँगी। अब इसमें और ज्यादा डिटेलिंग तब आएगी जब हम कॉन्टिनेंट वाइज चलेंगे, तो लोकल सागर को पढ़ना पहले ज्यादा जरूरी है as compare to the others. Fine, चलिए इसे थोड़ा सा जो है वो देखते हैं। यहाँ याद रखें पहले हम जो है वो एक लाइट मैप ड्रॉ करेंगे जिससे आपको देखने में और समझने में समस्या ना हो। याद रखें कि इस स्थान पर यह आपको जो है वो ग्रीक दिखाई देगा, इस प्रकार से आपको यहाँ पर जो है वो इटली दिखाई देगा, इस तरीके से यहाँ पर आपको जो है वो यूरोप वाला पोर्शन दिखाई देगा और इस तरीके से आप जो है वो चलते हुए आएँगे। जस्ट अ फ्यू सेकेंड, हम इसे कंप्लीट कर लें फिर हम आगे बात करते हैं। क्लियर? अब हमें इतने एरिया की ही आवश्यकता है, इसलिए हम बाकी का पोर्शन जो है वो ड्रॉ नहीं करेंगे। ओके, चलिए, तो ये भूमध्य सागर का एरिया है। अब यहाँ पर हम कुछ चीजों को ऐड ऑन करेंगे, कैसे? तो पहले थोड़ा सा यहाँ नेमिंग कर दें। याद रखें इसे कहा जाता है यूरोप। अब इसके अंदर कौन-कौन से सागर हैं इसे हम देखते हैं। चलिए, तो ये बनकर रेडी है, इसे ध्यान से देखें। याद रखें कि ये जो अंदर वाला पार्ट है ये पूरा पोर्शन बेसिकली क्या कहलाता है, इस पूरे पोर्शन को कहते हैं भूमध्य सागर।
क्लियर। अब याद रखें कि ये जो भूमध्य सागर है इसके अंदर आपको जो है कुछ लोकल सी दिखाई देंगे। अब इसे अपने माइंड पर बेहतर तरीके से सेटल डाउन कर लीजिए। यहां पर आपको दिखाई देगा एक ईजियन सागर है। इसके अलावा याद रखें कि ये ईजियन सागर जो है यहां आपको तुर-, टर्की दिखाई देगा। याद रखिए ये जो टर्की या तुर्की है, तुर्की और ग्रीस, यहां पर आपको याद रखना होगा कि इस स्थान पर आपको जो है वो क्या दिखाई देगा। यहां नीचे वाले पार्ट में यहां आपको ग्रीस दिखाई देगा, इसी कैपिटल एथेंस है। क्लियर। तो ग्रीस और टर्की के बीच में आपको दिखाई देगा ईजियन सागर है। इसके पश्चात याद रखिए कि ये ग्रीस और इस स्थान पर बेसिकली आपको क्या दिखाई देगा, इस स्थान पर आपको दिखाई देगा इटली। तो याद रखिए इटली और ग्रीस के बीच में एड्रियाटिक सागर है। इसके पश्चात याद रखिए इसके नीचे आएंगे तो आपको यहां पर यूनियन सागर दिखाई देगा और इसके पश्चात याद रखें कि इससे ऊपर आएंगे तो आपको एक और सी दिखाई देगा। और ये बेसिकली लोकल सीज हैं किसके, भूमध्य सागर के। इनका ऑर्डर आपको अपने दिमाग पर सेटल डाउन रखना है। याद रखिए कि इस एरिया की सुपर मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि यहां से ट्रेड बहुत ज्यादा होता है। और जैसा मैंने आपको पहले भी बता रखा है, याद रखिएगा कि यहां पर आपको जो है एक संधि दिखाई देगी जिसे कहा जाता है जिब्राल्टर की जल संधि। जिन्होंने मेरा फर्स्ट वीडियो देखा होगा उन्हें बेहतर तरीके से पता होगा कि इसकी क्या इंपॉर्टेंस है। याद रखिए कि जिब्राल्टर की जल संधि से होते हुए जो है वो आप एंटर कर सकते हो मेडिटेरेनियन में, मेडिटेरेनियन अर्थात भूमध्य सागर में। भूमध्य सागर से होते हुए जो है आप आगे जा सकते हो, आगे जाने पर आप एंटर कर जाओगे कहां पर, तो यहां से आप जो है वो एंटर कर सकते हैं नीचे वाले पोर्शन से आप लाल सागर में, और लाल सागर से वेलकम इन एशिया। तो एशिया और यूरोप के बीच में ट्रेड का एक super important knee jerk point, choke point है जिब्राल्टर, कंट्रोल करता है ब्रिटेन। क्लियर। अब इसके अलावा याद रखें कि आपको यहां से एक दूसरा डायमेंशन अपने दिमाग पर निकालना है। क्या है वो डायमेंशन, तो यहां ध्यान से देखिएगा। क्या है वो डायमेंशन, तो ध्यान से देखिए। याद रखें कि इस प्रकार से आपको, जस्ट अ सेकंड, इस प्रकार से आपको यहां पर जो है एक सागर दिखाई देगा छोटा सा, फाइन। फिर ये सागर जो है वो कनेक्टेड होगा एक दूसरे सागर के साथ। और ये भी याद रखें कि ये जो दूसरा सागर होगा इसके अंदर आपको जो है वो एक प्रायद्वीप दिखाई देगा। क्लियर। अब ये कौन सा सागर है और ये कौन सा जो है सागर है, इसे बहुत ध्यान से देखें। जस्ट अ सेकंड, मैं इसे थोड़ा सा डिटेल कर दूं जिससे आपको समझने में समस्या ना हो। यहां थोड़ा सा मैं एजेस को स्मूथ कर दूं जिससे आप इसे समझ पाए। क्लियर। अब याद रखिएगा कि इस सागर को बेसिकली कहा जाता है ब्लैक सी, और याद रखिए इस ब्लैक सी के अंदर यहां आपको एक प्रायद्वीप दिखाई देगा, इसे कहा जाता है क्रीमिया का प्रायद्वीप या क्रीमियन पेनिनसुला। याद रखिए कि अभी यूक्रेन रशिया वॉर में मैंने पहले भी डिस्कस करा है, याद रखिएगा कि रशिया का biggest dream is to enter in the Atlantic Sea without any barrier. जो रशिया है इसका सबसे बड़ा सपना यह है कि एक दिन फुल फ्लैज अपने स्ट्रेंथ के साथ विदाउट एनी हसल जो रशिया है ये एंटर कर पाए कहां, अटलांटिक सागर में, क्योंकि यहां से वो यूएसए के हेगेमनी को यानी कि वर्चस्व को चैलेंज कर पाएगा। और याद रखिए कि इसे चैलेंज करने के लिए रशिया को डायरेक्ट एंट्री चाहिए और डायरेक्ट एंट्री पाने के लिए भूमध्य सागर से बॉर्डर इतनी आसानी से रशिया की बनेगी नहीं। इस कारण जो है इसके पहले मैं ईयर रिकॉल नहीं कर पा रहा हूं, 2011 या 2014 की यह घटना है, जहां आप पाएंगे कि क्रीमिया का प्रायद्वीप ये बेसिकली पार्ट था किसका, यूक्रेन का। इस पार्ट पर रशिया ने जो है वो कब्जा करा, पूरा वर्ल्ड देखता रहा। और याद रखिए कि ये यूएस हेगेमनी को, वर्चस्व को एक चैलेंज था। अब जब इस एरिया को कैप्चर करा तो इस एरिया को कैप्चर करने का रीजन ही ये था कि इस पूरे जो काला सागर का एरिया है इसमें अपना डोमिनेंस बढ़ाना चाहता था, जो ब्लैक सी वाला पोर्शन है इसमें अपना डोमिनेंस इंक्रीज करना चाह रहा था रशिया। अब ये कैप्चर हुआ, कैप्चर होने के पश्चात आप पाएंगे कि ये एरिया क्यों इंपॉर्टेंट है, तो याद रखें कि यहां से होते हुए इस सागर में, इस सागर से होते हुए आप भूमध्य सागर में और भूमध्य सागर से होते हुए आप आगे चले जाएंगे। अब यहां जानने योग्य बात है, जो ग्रीस है, जो इटली है, ये बहुत बड़ी नेवल कमांड्स नहीं है। ऐसा नहीं है कि अगर रशिया एंटर करता है तो ये नेशंस अपने नेवल कमांड के साथ रशिया के लिए बहुत बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। नो डाउट प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं, नो डाउट यहाँ जो है वो नेटो का डोमिनेंस है, बट नो डाउट कि ये लोकल प्लेयर्स बड़े नहीं हैं। यहां से होता हुआ रशिया जो है आसानी से अंदर आ सकता था, क्रीमियन के पेनिनसुला को जो है कब्जे में कर रखा था रशिया ने एक समय। अब इसी तरह से याद रखिए कि यहां आपको जो है एक सागर दिखाई देगा, बहुत ध्यान से देखेंगे, ये जो सागर है याद रखिए इसे कहा जाता है ओजोव सागर, फाइन। और जो अजोव सागर है वो इस स्थान पर जो आपको दिखाई दे रहा है इसे कहा जाता है काला सागर। याद रखें जो ओजोव सागर है और जो काला सागर है ये आपस में कैसे कनेक्ट होते हैं, तो ये आपको क्रीमिया का प्रायद्वीप दिखा, याद रखिए, या यहां पर आपको एक जल संधि दिखाई देगी जिसे कहा जाता है क्रच, फाइन, या इसकी स्पेलिंग मैं लिख दूं जस्ट अ सेकेंड, या फिर इसे संधि के नाम से जाना जाता है, क्रच जल संधि। क्लियर, जो किस किस को कनेक्ट करती है, तो यहां पर आपको दिखाई देगा जस्ट अ सेकेंड, इस प्रकार से यहां पर अजोव सागर है, अजोव कह लीजिए या एजोव कह लीजिए, इस तरीके से आपको यहां पर दिखाई देगा, यह है क्रीमिया का प्रायद्वीप। इसी तरह से याद रखिए कि यह है वो जल संधि। क्लियर, तो इस तरीके से आपको यहां पर जो है ये जल संधि दिखाई देगी। फाइन, अब यहां ध्यान दें कि इससे नीचे आएंगे तो ये जो स्थान आपको दिख रहा है, याद रखिए इस स्थान को बेसिकली कहा जाता है सी ऑफ मरमरा या मरमरा का सागर। और याद रखिए ये जो मरमरा का सागर है, जस्ट अ फ्यू सेकेंड, ये जो मरमरा का सागर है, ये मरमरा भी कहा जाता है और कई बार इसे जो है मार।
मरा भी कहा जाता है, दोनों ही नाम प्रचलित हैं। जो सागर है, याद रखिए ये सागर बेसिकली आता कहां पर है, ये आता है तुर्की में। और ये याद रखिए ये सागर बेसिकली जो है वो किस दो सागरों के बीच में है, तो ये बेसिकली सिचुएटेड है काला सागर, और इसी प्रकार से आप पाएंगे यहां एक और सागर है जिसे कहा जाता है भूमध्य सागर। अब यहां याद रखिएगा कि ये जो मरमरा का सागर है ये खुलता कहां पर है, ये खुलता है काले सागर के अंदर। और यहां पर एक संधि दिखाई देगी, याद रखिएगा इस संधि को बेसिकली कहा जाता है, ये वाली संधि, इसे कहा जाता है बॉस्फोरस की जल संधि, यानी कि बॉस्फोरस की जल संधि और क्रच या केरिच, ये जो जल संधियां हैं इन दोनों को रशिया जब कंट्रोल कर सकता है, जब रशिया इसमें डोमिनेंस पा लेगा, तो याद रखिए उस दिन जो है वो मेडिटेरेनियन सी के अंदर एक नए बड़े प्लेयर की एंट्री होगी और उस दिन जो है यूएस हेगेमनी को एक बड़ा चैलेंज होगा। और यही कारण है कि रशिया जो है इन्वेड कर रहा है यूक्रेन को। और याद रखिए Russia is not a small player. ये याद रखिए कि रशिया जो है वो वॉर जल्दी खत्म भी कर सकता है, but Russia want to pass a message कि पूरा वर्ल्ड देखे कि यूएस हेगेमनी पे कितना बड़ा प्रश्न चिन्ह है कि लास्ट एक साल से इन्वेडन, लास्ट एक साल से अटैक चल रहा है and still USA is silent. Clear? अब यहां पर याद रखने योग्य फॉर इंफॉर्मेशन होगी कि ये जो बॉस्फोरस की जल संधि है ये मरमरा सागर को काले सागर के साथ जोड़ती है, जो क्रच की जल संधि है ये ओजोव सागर को काले सागर के साथ जोड़ती है। क्लियर? तो यहां पर ये डायमेंशन मैं यहां लिख दूं, ये आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देगी। तो ये हमारा लोकल सीज वाला पोर्शन कंप्लीट हुआ। अब जो लास्ट डायमेंशन है इसे हम देखने वाले हैं। ये लास्ट डायमेंशन क्या है? तो ये लास्ट डायमेंशन है बेसिकली ऑस्ट्रेलिया वाला पार्ट। तो आए इसे जो है हम कवर करते हैं, ध्यान से देखिएगा। आए हम ड्रॉ करना स्टार्ट करते हैं ऑस्ट्रेलिया को। आपको जो है कुछ इस तरीके का दिखाई देगा ऑस्ट्रेलिया। जस्ट अ सेकेंड, थोड़ा सा इसमें जो है हम स्पेस रखेंगे। याद रखें ये आपका जो है ऑस्ट्रेलिया वाला पोर्शन है। अब इसमें आपको लोकल सीज को मार्क करना है, लेकिन मार्क करने से पहले थोड़ा सा यहां आपको एक द्वीप समूह के बारे में मैं परिचय देना चाहता हूं। कारण यह है कि इससे रिलेटेड प्रश्न आने वाले टाइम पे जरूर आपको दिखाई देंगे। ये कहलाता है पापुआ न्यू गिनी का द्वीप, और ये याद रखिए कि ये द्वीप समूह आने वाले टाइम पर जरूर न्यूज में रहेगा, क्योंकि ये अभी या उस मोड़ पर है, उस दोराहे पर है जहां से ये नेशन जो है वो डिसाइड करने वाला है कि चाइना प्रो है या चाइना एंटी है। इसलिए याद रखिएगा कि पापुआ न्यू गिनी काफी इंपॉर्टेंट है। यहां पे चाइना ने पोर्ट लिए भी, अलाइन लगाई है, फिर बाद में इसने एंटी चाइना इनिशिएटिव भी लिए, ये जो है क्वाड के सपोर्ट पर भी बोला। तो अभी इसके जो, जो राज हैं वो खुलने बाकी हैं। तो याद रखिएगा ये नेशन काफी क्रूशियल है, काफी इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसे ध्यान से देखें। क्लियर? चलिए अब इसी प्रकार से याद रखें कि इसके बाद आपको कुछ विस्तार दिखाई देगा। कौन सा है विस्तार, ध्यान से देखिए। याद रखें ये जो द्वीप है ये आपको दिखाई देंगे इस नाम से।
यहां आपको दिखाई देगा एक द्वीप, याद रखें इसे बेसिकली कहा जाता है न्यू ब्रिटेन, और याद रखें यहां पर जो आपको एक द्वीप है इसे कहा जाता है न्यू आयरलैंड। अब आपके दिमाग में आएगा ये न्यू ब्रिटेन न्यू आयरलैंड कहां से नाम आया, तो इसे याद रखिएगा कि इस पूरे कॉन्टिनेंट को ही डिस्कवर करा था किसने, एक ब्रिटिशर ने। तो याद रखिए इसकी डिस्कवरी ही चूंकि एक ब्रिटिशर ने करी थी, इसलिए जो भी चीजें दिखाई दी, जैसे एल्प्स आपको दिखाई देगा यूरोप में, सदर्न एल्प्स दिखेंगे आपको कहां पर, ये इस वाले पार्ट में। इसी प्रकार से आपको जो है वो एक जो है आपको हैमिल्टन वहां उत्तर में दिखेगा, एक हैमिल्टन नीचे यहां दक्षिण में दिखेगा, एक वेल्स आपको जो है इंग्लैंड में दिखाई देगा, एक जो है साउथ वेल्स के नाम से यहां दिखाई देगा। वेल्स बेसिकली जो है वो ब्रिटेन जो नाम आप यूज करते हैं, यूनाइटेड किंगडम जो आप न्यू नाम यूज करते हैं, ये चार देशों का समूह है। एक है इंग्लैंड, स्कॉटलैंड, वेल्स और उत्तरी आयरलैंड। उत्तरी आयरलैंड हटा देंगे तो ये ये चारों को मिलाएंगे तो यूनाइटेड किंगडम है, उत्तरी आयरलैंड को हटा देंगे तो ये ब्रिटेन है, और अगर इसमें से जो है वो दोनों को हटा दें अकेला इंग्लैंड है। फाइन। तो याद रखें कि यहां पर आपको एक द्वीप दिखाई देगा, इसे कहा जाता है न्यू ब्रिटेन का द्वीप, और याद रखें एक द्वीप यहां दिखाई देगा, इसे कहा जाता है न्यू आयरलैंड। अब यहां जानने योग्य इंफॉर्मेशन है, याद रखिएगा कि इसके ऊपर यहां आपको एक सागर दिखाई देगा लोकल, क्या नाम है इस सागर का, तो याद रखिए इसे कहा जाता है बिस्मार्क सागर। फाइन। और नीचे यहां पर आपको एक सागर दिखाई देगा, याद रखिए इसे कहा जाता है बेसिकली ये जो सागर है जो नीचे बेसिकली आता है, याद रखिए इसे कहा जाता है सोलोमन सागर। तो सोलोमन सागर, बिस्मार्क सागर, आगे यहां पर सोलोमन द्वीप है, ये दोनों जो है वो आपस में कनेक्ट होते हैं कौन सी जल संधि से, तो याद रखिएगा इस जल संधि को कहते हैं, इसे कहते हैं सोलोमन बिस्मार्क जल संधि। अब इसी के साथ आ जाएं, यहां हम अदर सारे सागरों को जो है वो प्लॉट कर लेते हैं और इसके साथ हमारा ये लेक्चर जो है वो समाप्त होगा। याद रखिए ये वाला जो पोर्शन है इसे बेसिकली कहा जाता है अराफुरा सी। याद रखिए जो अराफुरा सी है ये ऑस्ट्रेलिया को जो है वो ऊपर से यानी कि नदर्न पार्ट से घेरता है, ये अराफुरा सी है। इसी प्रकार से याद रखिए कि यहां पर जो सागर है इसे कहा जाता है, एक तो ये सागर किसका पार्ट है, तो याद रखिए ये सागर मुख्यतः जो है वो सदर्न ओशन अर्थात दक्षिणी सागर का भाग है, और ये जो अराफुरा सी के नीचे एग्जैक्टली नीचे आता है इसे कहा जाता है ग्रेट ऑस्ट्रेलियन बाइट। क्लियर। इसी प्रकार से याद रखिए यहां पर जो सागर आपको दिखाई देता है इसे बेसिकली कहा जाता है कोरल सी, और इसे कोरल सी कहने का कारण क्या है, तो आई थिंक आप सभी इजीली गेस कर पा रहे होंगे। इस स्थान पर जो है आपको दिखाई देता है बेसिकली क्या, विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति का क्षेत्र अर्थात कोरल रीफ का एरिया। क्या नाम है इसका, तो ग्रेट बैरियर रीफ। ये ऑस्ट्रेलिया की सबसे बड़ी और पूरे विश्व की सबसे बड़ी है। याद रखिएगा कि ट्रिलियंस ऑफ यूएस डॉलर की इकोनॉमी है इस बैरियर रीफ की। यहां क्या नहीं मिलता, एक तो सबसे पहली चीज आप इमेजिन करें कि आपकी जो है वो महीने की इनकम कितनी होगी फैमिली की, शायद जो है वो जितनी भी हो, शायद ये जो है पचास हज़ार होगी या एक लाख होगी या दस हज़ार होगी या पाँच हज़ार होगी, पर आप इमेजिन करें इस चीज़ को। आप जब किसी स्थान पर घूमने जाते हैं, एक औसत आदमी जो है अगर एक बी क्लास सिटी में रहता है, अगर वो सामान्य घर लेता है, पाँच से सात हज़ार रुपये उसका रेंट होता है। याद रखिए कि वो महीने भर पाँच से सात हज़ार रुपये में या दस हज़ार रुपये में रहता है। जब घूमने जाता है तो तीन दिन होटल का रेंट हो जाता है पाँच हज़ार या दस हज़ार। जब भी कोई व्यक्ति टूरिस्ट के फॉर्म में कहीं विजिट करता है, याद रखिए किसी भी देश की इकोनॉमी को बदल देने की क्षमता होती है टूरिज्म में। कारण क्या है, व्यक्ति वहां जाता ही पैसे खर्च करने के लिए है। तो याद रखें जो व्यक्ति दस हजार रुपए में महीने भर रहता है वो दस हजार रुपए तीन दिन में खर्च करता है। जितना उसका जो है महीने का खर्चा पचास हजार है तो वो सात दिन में पचास हजार रुपए खर्च कर देगा। लेकिन बस आपके पास चीजें होनी चाहिए उसे दिखाने। और Great Barrier Reef is a place जहां पूरे वर्ल्ड से टूरिस्ट आते हैं। इसकी अकेले की जीडीपी है ट्रिलियंस में। फाइन, तो याद रखें कि ये एरिया जो है वो कोरल सागर कहलाता है। इसी प्रकार से याद रखें इस स्थान पर जो आपको सागर दिखाई देगा इसे बेसिकली क्या कहा जाता है, ये है तस्मान सागर। अब इसका नाम तस्मान क्यों है, तो याद रखिएगा आपको इसके नीचे जो है वो स्टेट दिखाई देगा, उसे कहा जाता है तस्मान राज्य। अब आपको मुझे बताना है कि ये ऑस्ट्रेलिया के अंडर आता है या नहीं आता। क्लियर। अब इसी प्रकार से आपको एक और सागर दिखाई देगा। याद रखिए इस स्थान पर जो सागर है ये ये जो सागर है इसे कहा जाता है बेसिकली तिमोर सागर। क्लियर। तो मैं यहां नाम अब मेंशन कर दूं, इसे कहा जाता है तिमोर सागर। इसे जो है हम अंदर मेंशन करते हैं, अदरवाइज आपको जो है वो रीड करने में थोड़ी प्रॉब्लम होगी। इसे कहा जाता है तिमोर सागर, इसे कहा जाता है अराफुरा सागर। याद रखिए जो अराफुरा सागर है ये पापुआ न्यू गिनी को ऑस्ट्रेलिया से अलग करता है। इसे याद रखिए, इसे कहा जाता है ग्रेट ऑस्ट्रेलियन बाइट। इसी प्रकार से याद रखें जैसा मैंने आपको बताया ये जो है तस्मान सागर। इसी प्रकार से जैसा मैंने यहाँ बताया याद रखें इसे कहा जाता है कोरल सागर। ये वाला पोर्शन इसे कहते हैं बिस्मार्क, इसे कहा जाता है बेसिकली सोलोमन। तो ये वाला पोर्शन जो है आपके दिमाग में अब सेटल रहना चाहिए हमेशा कि कौन सा सागर जो है वो किस स्थान पर आता है। ये जो पोर्शन आपको दिखाई देगा याद रखिए कि ये हिंद महासागर अर्थात इंडियन ओशन का पार्ट है। तो इस प्रकार से आपको जो है ऑस्ट्रेलिया के लोकल सीज याद हैं। अब ये जो पोर्शन हुआ ये कंप्लीट पैकेज है, ये कंप्लीट इंफॉर्मेशन है रिगार्डिंग वर्ल्ड के सारे सागरों के। अब यही सागर जो है मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि अगर आपने इन सागरों को अपने दिमाग पर सेटल डाउन कर लिया तो आपके लिए कभी भी कोई कार्य टफ नहीं होगा, क्योंकि इसके अलावा कोई सागर न्यूज में रहेगा नहीं। अगर ये आपको याद है तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आगे की जर्नी आपके लिए काफी ईजी है। तो I hope कि ये जो है सीरीज।
जो हमने स्टार्ट करी है ये आपको पसंद आ रही होगी, आप इसे जो है वो बेहतर तरीके से नोट डाउन कर पा रहे होंगे। आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जो है इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए ताकि आपको किसी भी प्रकार की कोई समस्या ना हो। याद रखें कि अगर आप इस वीडियो में यहाँ तक आए हैं बच्चे, तो देखिए मेरी आपको जेन्युइन एडवाइस है कि आप जो इतना प्रयास कर रहे हैं चीज़ों को करने का, अगर आप ठान लें कि आपको पी टू आई बैचेस में आना है, आप सोच कर देखें आपका मेरा इंटरेक्शन एक या डेढ़ घंटे का होता है, आप चाहें तो हम जो है कभी-कभी मैराथन में मिल सकते हैं, लेकिन आप सोचें कि डेली अगर ये तीन घंटे की क्लास में बदल जाए, लगभग लगभग जो है नब्बे घंटे की क्लास होती है अकेले ज्योग्राफी की, आपका नॉलेज कितना हायर लेवल पर पहुंच जाएगा, आपकी अंडरस्टैंडिंग कितने हायर लेवल पर पहुंच जाएगी। आप इस चीज़ को थोड़ा सा समझें, इस चीज़ को अंडरस्टैंड करें और जो ये वाला बैच है इसमें ज़रूर आएँ, ये आपके लिए गेम चेंजिंग होगा। आप किसी भी फैकल्टी का कोड यूज़ करें, मेरा जैसे ए के लाइव है, आप कोई सा भी कोड लगाएं, अपने फेवरेट फैकल्टीज़ के कोड को लगाएं। हमें इससे सिर्फ इतना पता चलता है कि हमारा जो है वो टीचिंग आप तक किस प्रकार से पहुंची, ये एक तरीके का फीडबैक जैसा होता है। आप केवल और केवल इस बात पर फोकस करें कि आपको जो है ये कोर्स में एडमिशन लेना है, ये आपके लिए जेन्युइन एडवाइस है, ये डेफिनेटली आपके लिए जो है वो कारगर होगी। तो चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और ये याद रखिएगा कि आप जाने से पहले कमेंट सेक्शन में अपना जो है फीडबैक, अपने विचार जरूर लिखें। मैं एक एक कमेंट और अपने डाउट्स भी लिखें, मैं एक एक कमेंट जो है वो ध्यान से देखता हूं और उसे समय पर जो है आप तक उसका क्लियरिफिकेशन पहुंचाने का प्रयास करता हूं। आप जो है अपने कमेंट खुलकर लिखें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। देखिए समझिए इस बात को कि ऐसे वीडियोस बनाने में काफ़ी एफर्ट लगता है। जो वीडियो आप शायद एक या डेढ़ घंटे में देख रहे होंगे, ये लगभग लगभग तीन साढ़े तीन घंटे में रिकॉर्ड हो पाता है। अब याद रखें कि इस एफर्ट को आपको अप्रिशिएट अगर आप करना चाहें तो आप इसे एटलीस्ट एक व्हाट्सएप ग्रुप तक जो है उसे ज़रूर शेयर करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a very nice day. Thank you.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।